हेलो बच्चों, तो भाई कैसे हो आप सभी? I hope सारे बच्चे एकदम अच्छे होंगे, एकदम बड़े होंगे और एकदम मस्त होंगे बच्चों। तो भाई क्या हाल चाल है सबके? बेहतरीन, एकदम शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद। तो भाई देखो, तुम्हारी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज चल रही थी कहां पर? तुम्हारे PW Foundation के इस चैनल पर, यानी कि पीडब्ल्यू के इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म पर, जहां पर हम बच्चों अभी तक काफी सारे चैप्टर्स को डिस्कस कर चुके हैं। ठीक है, लास्ट जो सेशन हुआ था उसमें हमने डिस्कस करा था किसके बारे में, हमारा सरफेस एरिया और वॉल्यूम के बारे में। और आज फिर से मैं यानी कि तुम्हारे कमल सर, तुम्हारे मैथमेटिक्स फैकल्टी, आज लेकर आ चुके हैं तुम्हारा next session most important question की सीरीज का, जो कि किस पर होने वाला है, statistics. ठीक है, अब भाई ये बहुत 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 ज्यादा जरूरी है। ठीक है, क्यों जरूरी है? क्योंकि इस चैप्टर में से, इस चैप्टर में से हर बार मैं हंड्रेड परसेंट कह सकता हूं कि इस चैप्टर में से तुम्हें हंड्रेड परसेंट लॉन्ग क्वेश्चन देखने को मिलेगा। ठीक है, तुम्हारे फोर मार्क्स वाले क्वेश्चन, तुम्हारे फाइव मार्क्स वाले क्वेश्चन अगर बनते हैं तो class 10th के बोर्ड एग्जाम में तुम्हें इस चैप्टर में से जो सबसे बड़ा क्वेश्चन हो सकता है, जो सबसे बड़े मार्क्स वाला क्वेश्चन हो सकता है, फोर मार्क्स फाइव मार्क्स, वो तुम्हें इस चैप्टर में से देखने को मिलेगा। ठीक है, यानी कि बच्चों ये one of the most important chapter है तुम्हारा, क्योंकि यहां से देखो जनरली अगर मैं बात करूं तो यहां से जनरली तुम्हें सात से आठ नंबर, मतलब जनरली छह मिल जाते हैं, छह नंबर तो मिनिमम मिलेंगे ही मिलेंगे, statistics से छह नंबर तो मिलेंगे ही मिलेंगे, कई बार सात आठ नंबर भी मिल जाते हैं। ठीक है, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है बच्चों कि ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर होने वाला है और चीजें बहुत इजी हैं। ठीक है, मीन, मोड और मीडियन, ये तीन चीजें निकाली हैं किसकी? ग्रुप्ड डेटा की। ठीक है, ग्रुप्ड डेटा की, यानी कि तुम्हें क्लास इंटरवल वाले लॉजिक दे रखा होगा, क्लास इंटरवल वाली टेबल दे रखी होगी, वहां से तुम्हें उस टेबल का मीन निकालना होगा, कई बार, कई बार मोड निकालना होगा और कई बार मीडियन निकालना होगा। ठीक है, अब ये कैसे निकलेंगे बस यही मैं तुम्हें सिखाने वाला हूं आज की क्लास में। ठीक है, अलग-अलग क्वेश्चन के तुम्हारे मीन के तीन मेथड है। ठीक है, डायरेक्ट मेथड है, एक एज्यूम्ड मीन मेथड है और एक स्टेप डेविएशन मेथड है। तीनों को मैं एक सिंगल क्वेश्चन से कवर करूंगा। ठीक है, उसके अलावा तुम्हारा मोड कैसे निकालते हैं वो कवर करेंगे, तुम्हारा मीडियन कैसे निकालते हैं वो कवर करेंगे। तो बिना किसी देरी के, बिना कोई टाइम गवाए सीधा हम क्लास की शुरुआत करते हैं। और क्लास की शुरुआत बच्चों हम एक खाली स्लाइड से करेंगे, लेकिन जब तक ये सेशन खत्म हो गया ये स्लाइड जो है वो खाली नहीं बचेगी। क्यों? क्योंकि इस स्लाइड पर काफी सारी इंपॉर्टेंट चीजें तुम लोगों को मुझे बतानी है, जिनमें से सबसे पहला पार्ट आता है हमारा मीन। ठीक है, अब मीन निकालने का बेटा देखो सिंपल सा फॉर्मूला होता है। यहां पर हमारे पास तीन फॉर्मूले हैं मीन निकालने के, तीन मेथड हैं। तीनों मेथड को बच्चों हम एक एक करके समझेंगे और तीनों ही हमारे बहुत इंपॉर्टेंट मेथड है, तो बेटा बहुत ध्यान से सुनना। इन तीनों ही मेथड्स को बहुत ध्यान से सुनना क्योंकि तीनों ही हमारे बहुत इंपॉर्टेंट मेथड है भाई। ठीक है, सबसे पहला मेथड आता है बच्चों हमारे पास हमारा डायरेक्ट मेथड। डायरेक्ट मेथड मैं थोड़ा तेज बताऊंगा, मुझे थोड़ा तेज चलना पड़ेगा क्योंकि काफी बड़े बड़े क्वेश्चन होते हैं इसमें, तो थोड़ा टाइम लगेगा, इसीलिए मैं थोड़ा तेज चलूंगा, तुम लोग हाथों हाथ देखते हुए चलना। ठीक है, तो सबसे पहले आता है अपने पास डायरेक्ट मेथड, और डायरेक्ट मेथड से मीन निकालने का फॉर्मूला क्या है, X bar is equals to sigma F I into X I upon sigma F I. देखो sigma F I into X I upon sigma F I, यहां पर एफ आई क्या है हमारा, एफ आई है फ्रीक्वेंसी, एक्स आई क्या है, एक्स आई बच्चों हमारा क्या है, जो कि हम यहां से किससे निकालेंगे, क्लास इंटरवल से निकालेंगे, मिडिल टर्म टाइप कह सकते हो तुम इसे, इसे हम निकालेंगे हमारा क्लास इंटरवल से। ठीक है, तो भाई देखो अब ये काफी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हमारा दूसरा मेथड जो आता है वो आता है एज्यूम्ड मीन मेथड। ठीक है, दूसरा मेथड है बच्चों एज्यूम मीन मेथड। यहां पर हम क्या करते हैं बच्चों, टेबल में से जो हमारा एक्स आई होता है, जो एक्स आई की टेबल बनती है, उसमें से हम अपने आप से एक अलग से मीन मान लेते हैं। हम कहते हैं कि भैया ये वाली जो टर्म है ये इसका मीन है, मतलब इस पूरे क्वेश्चन का मीन है। हम अपनी तरफ से एक एजम्पशन मान लेते हैं और उसे हम बोलते हैं ए। उस एज्यूम मीन को हम बोलते हैं ए। ठीक है, तो एज्यूम मीन से जो हमारा फॉर्मूला बनता है वो है X bar is equals to, X bar is equals to A plus sigma F I D I upon sigma F I. ठीक है, अब एफ आई तो यहां पर वही है अपनी फ्रीक्वेंसी, डी आई क्या है, डी आई है बच्चों हमारे पास यहां पर, हम डी आई कैसे निकालेंगे, डी आई हम निकालेंगे हमारा एक्स आई माइनस ए करके। एक्स आई माइनस ए करोगे तो आपका डी निकल कर आ जाएगा। टेंशन ना लो, जब क्वेश्चन कराऊंगा तो ये सारी चीजें तुम्हें बहुत अच्छे से क्लियर होंगी। जब मैं तुम्हें क्वेश्चन कराऊंगा तो ये सारी चीजें तुम्हें बहुत अच्छे से क्लियर करा दूंगा मैं, टेंशन ना लो। अब इसके बाद जो हमारा अगला मेथड आता है वो है मेथड नंबर थ्री, जिसका नाम है हमारे पास कौन सा, step deviation method.
Step deviation method. ये है बच्चों हमारा तीसरा मेथड, किसका? मीन को फाइंड आउट करने का। ये है अपना तीसरा मेथड, किसका बच्चों? मीन फाइंड आउट करने का, ठीक है। तो यहां से हमारा x bar is equals to हो जाता है a plus sigma F I into U I upon sigma F I into H. H यहां पर क्या है बच्चों? एच होता है हमारा क्लास इंटरवल के बीच का जो डिफरेंस है, या फिर अगर हम एच की बात करें तो एच हमारा क्या होता है, क्लास लेंथ बोल सकते हो तुम इसे, हमारा एच वैसे निकल जाएगा। अगर तुम्हें क्लास इंटरवल दिया हुआ है तो अपर लिमिट में से लोअर लिमिट को क्या कर दो, सब्ट्रैक्ट कर दो, तुम्हारे पास एच की वैल्यू आ जाएगी। और ये जो यूआई है, ये यूआई कैसे निकलेगा? ui is equals to होता है हमारा D I upon H. D I upon H कर दोगे तो यूआई निकल जाता है, यानी कि डी आई क्या था, X I minus A, X I minus A, ठीक है। और अगर किसी को पता करना है एक्स आई कैसे निकलता है तो मैं बता देता हूं, यहां पर, यहां पर बता देता हूं मैं, ये लो, X I is equals to होता है अपर लिमिट, मतलब आपका किसी भी क्लास इंटरवल के लिए अगर आपको एक्स, एक्स आई निकालना है तो कैसे निकालोगे, upper limit plus lower limit upon में two, upper limit plus lower limit upon में टू, ठीक है। ये होता है एक्स आई का फॉर्मूला। फिर डी आई कैसे निकलता है, एक्स आई माइनस ए, जहां पर ए हमारा क्या है, कोई भी एज्यूम मीन है। ये कैसे सॉल्व करना है, इन तीनों मेथड से कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करना है मैं सिखाऊंगा जब मैं क्वेश्चन कराऊंगा। अभी केवल फॉर्मूले एक बार नोट डाउन करते हुए चलते हैं, ठीक है। तो यहां पर हमारे पास क्या निकल कर आ गया, यू आई की वैल्यू हो गई डी आई अपॉन एच। और इसके बाद हमारे पास क्या आता है, हमारा जो एच है वो कैसे निकलता है, एच निकलता है हमारा upper limit minus lower limit. मतलब किसी भी आपका किसी भी किसमें आपका क्लास इंटरवल में से क्या करो, upper limit minus lower limit कर दो, तुम्हारे पास एच की वैल्यू निकल कर आ जाएगी। तो इतने फॉर्मूला सबको क्लियर हो गए भाई, देख लो एक बार। ये है तुम्हारे मीन के फॉर्मूलाज, ठीक है। ये सारे तुम्हारे किसके फॉर्मूलाज हैं, ये सारे तुम्हारे मीन के फॉर्मूलाज हैं, ठीक है। क्लियर हो गई। यहां पर किसी भी बच्चे को कोई दिक्कत है? इतना सबको समझ में आ गया? चमका के नहीं चमका जल्दी से बताओ बेटा कमेंट्स में, क्योंकि अब हम चलेंगे किस पर, हमारा मोड पर, ठीक है। अब हम चलेंगे हमारा किस पर, मोड पर। तो mode is our second target.
तो बेटा देखो, मोड के क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए तुमने क्लास नाइन्थ में भी मोड पढ़ा है, वहां पर मोड क्या होता था? तुम्हारा किसी भी गिवन डेटा में जिस भी डेटा की वैल्यू सबसे, जिस भी डेटा की फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा होती थी या किसी भी नंबर की फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा होती थी, वो तुम्हारा उस गिवन डेटा का मोड हो जाता था। ठीक है, यहां पर आपके पास आएगा ग्रुप्ड डेटा, यानी कि यहां पर तुम लोगों के पास क्या आएगा, यहां पर तुम लोगों के पास आएगा क्लास इंटरवल। ठीक है, तुम्हें उसमें से निकालना है क्लास इंटरवल में से कि उस गिवन पूरे के पूरे डेटा का मोड क्या होगा। तो उसके लिए तुम्हें क्या करना पड़ेगा, उसके लिए तुम्हें यहां पर बच्चों मॉडल क्लास निकालनी पड़ेगी। सबसे पहले, सबसे पहले क्या निकालनी पड़ेगी, मॉडल क्लास। तो ये क्या होता है भाई, मॉडल क्लास किस चिड़िया का नाम है? आपको पूरा क्वेश्चन तभी सॉल्व करने को मिलेगा जब आप मॉडल क्लास निकाल लोगे। मॉडल क्लास क्या है? मॉडल क्लास बेटा कुछ भी नहीं है, तुम्हारा वो क्लास इंटरवल जिसकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा है वही मॉडल क्लास हो जाता है। ठीक है, क्लास इंटरवल, मैं यहां पर खाली सीआई लिख रहा हूं, सीआई मतलब class interval, class interval with highest, highest frequency, highest frequency. ठीक है, class interval with highest frequency हमारा मॉडल क्लास होता है। ठीक है, अब मॉडल क्लास के बाद अपने पास क्या आता है, मॉडल क्लास के बाद अगर आपने एक बार मॉडल क्लास निकाल लिया तो आपका मोड का फॉर्मूला हो जाता है simple, mode will be equals to L plus bracket के अंदर F one minus F zero upon F one minus F zero upon two into F one minus F zero minus F two bracket के अंदर मल्टीप्लाई बाय एच। ठीक है, ये है बच्चों क्या, ये है हमारा मोड का फॉर्मूला। ठीक है, F one minus F zero upon two into F one minus F zero minus F two into H plus L. ठीक है, ये हमारा मोड का फॉर्मूला। अब इस फॉर्मूला में कौन सी चीज क्या है मैं बता देता हूं। तुम्हारे मॉडल क्लास की लोअर लिमिट है एल, मैं यहां पर सारी चीजें बता रहा हूं। मॉडल क्लास की लोअर लिमिट है एल। ठीक है, F1 क्या है, F1 है तुम्हारा मॉडल क्लास की फ्रीक्वेंसी। ठीक है, F0 क्या है, तो देखो 0 1 से पहले आता है, 0 1 से पहले आता है, तो F1 क्या था, मॉडल क्लास वाले तुम्हारा क्लास इंटरवल की फ्रीक्वेंसी। ठीक, F0 हो जाएगा मॉडल क्लास से पहले वाले क्लास इंटरवल की फ्रीक्वेंसी। ठीक है, F2 क्या हो जाएगा, F2 हो जाएगा तुम्हारा मॉडल क्लास के बाद वाले, किसकी बच्चों, मॉडल क्लास के बाद वाले किसकी? आपका क्लास इंटरवल की फ्रीक्वेंसी। ठीक है, यहां तक किसी भी बच्चे को कोई दिक्कत है बताओ जरा मुझे, इसमें किसी को भी कोई दिक्कत है? क्लियर है सबको ये? बताओ भाई, यहां पर सबको क्लियर है ये? बताओ जरा, अभी तक किसी को कोई दिक्कत है तो मुझे बताओ। चलो बहुत बढ़िया, यहां तक तो मुझे किसी को कोई दिक्कत दिख नहीं रही है, बहुत सही। ठीक है, तो अब इसके बाद बच्चों देखो, ये तो हो गया हमारा क्या, ये तो हो गई हमारी पूरी की पूरी मोड की बात। ठीक है, जहां पर एल हो गया हमारा क्या, लोअर लिमिट ऑफ मॉडल क्लास, F1 हो गया हमारा क्या बच्चों, फिर frequency of modal class, F0 हो गया मॉडल क्लास से पहले वाले क्लास इंटरवल की फ्रीक्वेंसी। ठीक है, F2 क्या हो गया, मॉडल क्लास के बाद वाले क्लास इंटरवल की फ्रीक्वेंसी, और H क्या हो गया, क्लास साइज हो गया। ठीक है, तो ये सारी चीजें आ गई। अब इसके बाद आता है हमारे पास बेटा क्या, देखो इसके बाद हमारे पास आता है हमारा मीन। मीन हो गया, मोड हो गया, अब आता है मीडियन। क्या आता है भाई, मीडियन। ठीक है, ये है हमारा मीडियन। अब मीडियन क्या है बच्चों, देखो मीडियन निकालने के लिए आपको सबसे पहले जो भी गिवन डेटा होगा, जो भी गिवन डेटा होगा उसमें आपको सबसे पहले निकालनी है क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, यानी कि CF। ठीक है, सबसे पहले निकालना है CF। ये कैसे निकलेगा मैं जब क्वेश्चन कराऊंगा वहां पर बताया जाएगा। ठीक है, CF निकालने के बाद आप निकालोगे क्या, n बाय टू। ठीक है, n क्या है यहां पर, n है हमारा सम ऑफ फ्रीक्वेंसी। ठीक है, n है हमारा सम ऑफ फ्रीक्वेंसी। तो पहले फ्रीक्वेंसी का सम करोगे, उसे डिवाइड बाय टू करोगे तो n बाय टू आ गया। ठीक है, अब इसके बाद, इसके बाद आप क्या निकालोगे, आप देखोगे कि ये जो n बाय टू की वैल्यू है इसे चेक करोगे CF में और निकालोगे मीडियन क्लास। क्या निकालोगे बच्चों, मीडियन क्लास। ठीक है, अब जैसे ही मीडियन क्लास निकल गई उसके बाद तुम्हारा सिंपल सा फॉर्मूला है median is equals to L plus bracket के अंदर n upon two minus C F upon F into H. ठीक है, जहां पर n अपॉन टू क्या है हमारा, n अपॉन टू क्या है बच्चों, देखो L तो है वही लोअर Lower limit of median class, H हमारा वही क्लास साइज है। सीएफ क्या है? आपके मीडियन क्लास से पहले वाले क्लास इंटरवल की क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, और एफ क्या है? आपका मीडियन क्लास की फ्रीक्वेंसी, ठीक है। तो ये हो गया बच्चों मीडियन का फॉर्मूला। आपको मोड और मीडियन निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा? मीडियन क्लास और मोड क्लास निकालने पड़ेंगे। अब ये किसी को कोई दिक्कत है तो यहां तक किसी को कोई दिक्कत है तो मुझे बताओ, क्लियर है? अब हमें इन्हीं फॉर्मूलाज का यूज करके क्वेश्चन को सॉल्व करना है। बस यहां पर एक और फॉर्मूला है जो कि तुम लोगों को पता होना चाहिए, और ये है बच्चों relationship between mode, mean, mode and median. तो हमारे पास three into median is equals to होता है mode plus two into mean. ये फॉर्मूला याद रखना। आपके पास अगर मीडियन और मीन है किसी फॉर्मूले का, मतलब किसी डेटा का, तो तुम मोड निकाल सकते हो। अगर तुम्हारे पास मोड और मीन है तो तुम मीडियन निकाल सकते हो। मतलब ये सारी चीजें अगर तुम्हारे पास हैं तो तुम आराम से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। शुरू हो गया। अब बच्चों देखो हमें क्या करना है, अब इन्हीं सब का यूज करके हमें क्या करना है, हमारे क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। एक एक करके क्वेश्चन पर चलेंगे, ठीक है, एक एक करके क्वेश्चन पर चलेंगे और हमारे क्वेश्चंस को सॉल्व करना शुरू करेंगे, ठीक। चलो तो अब सबसे पहले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। तो देखो भाई पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, find the class mark of the class classes 10 to 25 and 35 to 55। अब क्लास मार्क्स क्या होते हैं, क्लास मार्क क्या होता है, तुम घूम गए होगे क्लास मार्क क्या है। बेटा क्लास मार्क कुछ नहीं है, एक्सआई है। एक्सआई को ही तुम्हारा क्लास मार्क बोला जाता है। Class mark is equals to XI, और इसका फॉर्मूला मैं तुम्हें ऑलरेडी बता चुका हूं। और पिछले सेशन की तरह ही आज के सेशन में भी सारे के सारे जो क्वेश्चन होने वाले हैं बच्चों वो प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं। तो यानी कि सारे के सारे क्वेश्चन बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि यही क्वेश्चन 2020 के सेट में आया था सीबीएसई के। तो क्या कह रहा है, आपसे क्लास मार्क पूछा है, एक्सआई की वैल्यू कितनी होती है, तो मैं बताया था upper limit plus lower limit upon 2, upper limit plus lower limit upon 2। So XI की वैल्यू कितनी हो जाएगी, XI will be, upper limit कितनी है बच्चों अपने पास, देखो सबसे पहले इसका निकाल लेते हैं, class mark of, class mark of किसका, 10 टू 25। तो देखो क्लास इंटरवल में, क्लास इंटरवल में जो लिमिट बाद में लिखी होती है वो अपर लिमिट होती है। तो 25 जो है वो हमारी अपर लिमिट है, यानी कि 25 प्लस ये हमारी क्या है, लोअर लिमिट है, यानी कि 10 अपॉन 2। तो 25 और 10 कितना हो गया, 25 और 10 हो गया हमारा 35 अपॉन में टू। तो यहाँ से कितना आ गया, ये हो जाएगा अपने पास टू वन जा टू, वन बचा, टू सेवन जा फोर्टी, टू सेवन जा फोर्टीन, वन बचा और टू फाइव जा। तो अपने पास आ गया क्लास मार्क कितना, अपना क्लास मार्क निकल कर आ गया 17.5। किसी को यहाँ पर कोई दिक्कत है? क्वेश्चन देखो और मुझे आंसर बताओ। किसी भी बच्चे को यहाँ पर कोई दिक्कत है? तो हमारा क्लास मार्क आराम से निकल कर आ गया। किसी भी बच्चे को यहाँ पर कोई दिक्कत है इस क्वेश्चन में? देखो इसमें से ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन बहुत कम बनते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन जनरली वन मार्क वाले शॉर्ट क्वेश्चन बन जाते हैं, जैसे कि तुम यहां पर देख सकते हो, ठीक है। ये वन मार्क वाला क्वेश्चन था, ठीक। तुमसे दो क्लास इंटरवल देखे, क्या पूछ लिया, उनका क्लास मार्क पूछ लिया। दूसरा वाला भी निकाल दो, तो देखो इसका क्लास मार्क कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा क्लास मार्क किसका निकाल रहे हैं भाई, थर्टी फाइव एंड फिफ्टी फाइव का। तो सेम वही upper limit plus lower limit upon two. तो अपर लिमिट कितनी है फिफ्टी फाइव, लोअर लिमिट कितनी है थर्टी फाइव अपॉन में टू, तो कितना हो जाएगा भाई फाइव फाइव टेन कैरी गया वन, फाइव थ्री एट और वन नाइन, यानी कि नाइनटी बाई टू। तो यानी कि ये कितना हो गया, ये हो गया फोर्टी फाइव। तो बेटा इसका क्लास मार्क आ गया फोर्टी फाइव, ठीक है। तो ऐसे निकलता है क्लास मार्क, ठीक। सिंपल सी बात है, एक्सआई जो है वही हमारा क्लास मार्क होता है, एक्सआई जो है वही हमारा क्लास मार्क होता है। टेंशन ना लो, हर एक तरीके का क्वेश्चन जो बन सकता है वो कराऊंगा आज की क्लास में, ठीक है। ये वन मार्क वाले क्वेश्चन है जो स्टैट्स से बन सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, Following distribution given gives cumulative frequency of more than type। मतलब यहां पर आपको मोर देन टाइप की क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी दे रखी है। जब आपको देखो दो टाइप की क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी हो सकती है, एक तो अप टू वाली और एक मोर देन वाली। मोर देन और लेस देन वाली भी कह सकते हो तुम, मोर देन और लेस देन वाली, यहां पर तुम्हें मोर देन वाली दे रखी है, ठीक है। Change the above data to the continuous grouped frequency distribution, ठीक है। मतलब कि आपको इस पूरे डेटा को क्या करना है, कंटीन्यूअस ग्रुप्ड फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन में कन्वर्ट करना है, ठीक है। अब ये कह रहा है आपके पास मोर देन और इक्वल टू फाइव, मतलब कि पांच या उससे ज्यादा, मोर देन और इक्वल टू टेन यानी कि टेन और उससे ज्यादा, मोर देन और equal to fifteen, more than equal to twenty, ठीक है। तो अब देखो बच्चों, यहां पर आपको जब भी मोर देन वाली टेबल बनेगी तो तुम्हें क्या करना है, तुम्हें मोर देन वाली टेबल में क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी दे रखी होती है, चाहे वो मोर देन हो चाहे लेस देन हो। मोर देन वाली और लेस देन वाली टेबल में आपको क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी दे रखी होती है, आपको उससे फ्रीक्वेंसी निकालनी पड़ती है। तो अगर मैं यहां पर फ्रीक्वेंसी निकालने जाऊंगा, ठीक, ये लो भाई, ठीक है, और एक और बना देते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले यहां पर आ जाएगा हमारा क्लास इंटरवल सी आई, ठीक है, यहां पर आपकी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी सी एफ, ठीक है, और यहां पर आपकी फ्रीक्वेंसी आ जाएगी एफ, ठीक है। हमें यही बनाना है। हमें क्या बनाना है? हमें change the above data to a continuous grouped frequency distribution. हमें कंटीन्यूअस ग्रुप्ड फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन में कन्वर्ट करना है, ठीक है, यानी कि क्लास इंटरवल में कन्वर्ट करना है। तो ये सबसे पहला क्या कह रहा है, more than equal to zero, यानी कि या तो फाइव या उससे ज्यादा। तो देखो बच्चों, आपका पहला क्लास इंटरवल हो जाएगा फाइव और उससे ज्यादा। उससे ज्यादा ये कहां तक जा सकता है? देखो दूसरे क्लास इंटरवल में क्या आ रहा है, मोर देन टेन और इक्वल टू, मोर देन और इक्वल टू टेन, तो दूसरा क्लास इंटरवल टेन से स्टार्ट हो जाएगा। तो पहला वाला क्लास इंटरवल हम फाइव से टेन रख सकते हैं, ठीक है। इसकी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी तुम्हें दे रखी है कितनी, थर्टी, ठीक है। तो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी दे रखी है थर्टी, तो इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी हो जाएगी? देखो तुम्हारा इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी हो जाएगी, फ्रीक्वेंसी निकालने के लिए तुमसे क्या कह रहा है, तुम्हें कह रहा है यहां पर मोर देन और इक्वल टू फाइव, ठीक, मतलब कि आपके पांच और उससे ज्यादा कितने बच्चे हैं यहां पर, पांच और उससे ज्यादा आपके पास थर्टी बच्चे हैं, ठीक है, पांच या उससे ज्यादा वाले आपके पास थर्टी बच्चे हैं। और हम यहां पर कितने बच्चों की बात कर रहे हैं, केवल पांच से दस के बीच वाले, पांच से दस के बीच वाले जितने बच्चे हैं उनकी बात कर रहे हैं। तो उनकी फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी, देखो दस और उससे ज्यादा वाले बच्चे यहां पर है, हमें कितने बच्चों की चाहिए, हमें केवल उन बच्चों की फ्रीक्वेंसी चाहिए जो कि पांच से दस के बीच में है, ठीक है। और यहां पर क्या है, यहां पर दस से लेके आगे तक के बच्चे हैं। तो हम क्या करेंगे, पांच से दस के बीच के बच्चे निकालने के लिए हम जो इसकी टोटल फ्रीक्वेंसी है थर्टी बच्चे जो हैं इसमें से सब्ट्रैक्ट कर देंगे जिनके नंबर दस या उससे ज्यादा है। वो कितने बच्चे हैं, दस या उससे ज्यादा नंबर वाले ट्वेंटी थ्री बच्चे हैं। तो ये हो गया अपने पास thirty minus twenty three is seven, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्लास इंटरवल बनेगा मोर देन और इक्वल टू टेन, तो ये हो जाएगा तुम्हारा टेन से कहां तक, अगला वाला है फिफ्टीन, तो टेन टू फिफ्टीन। तो भाई देखो दस से पंद्रह वाले कितने बच्चे हैं हमारे पास, दस से पंद्रह वाले, तो देखो दस से और दस के इक्वल और दस से ज्यादा वाले कितने बच्चे हैं, ट्वेंटी थ्री। दस से इक्वल और दस से ज्यादा वाले बच्चे हैं ट्वेंटी थ्री, लेकिन हमारे पास पंद्रह के इक्वल और पंद्रह से ज्यादा वाले बच्चे हैं एट। तो हम क्या करेंगे, इन ट्वेंटी थ्री में से ये एट स्टूडेंट हटा देंगे, तो मेरे पास केवल वो बच्चे बचेंगे जो दस से पंद्रह के बीच में। तो ये हो जाएगा हमारा ट्वेंटी थ्री minus eight which means ये कितना हो गया, ये हो गया फिफ्टीन। ठीक है, इसके बाद अगला हो जाएगा फिफ्टीन टू ट्वेंटी। ठीक, सेम वही चीज, फिफ्टीन और उससे ज्यादा वाले आठ बच्चे हैं, हमें कितने चाहिए जो केवल पंद्रह से आठ किसके बीच में हो, केवल पंद्रह से हमारा बीस के बीच में हो। तो ये कितने हो जाएंगे, eight minus two which means अपने पास कितने आ गए, ये आ गए अपने पास सिक्स स्टूडेंट्स। ठीक है, और हमारा ट्वेंटी से आगे तक more than equal to twenty, मतलब ट्वेंटी और उससे ज्यादा वाले कितने बच्चे हैं बच्चों अपने पास, ट्वेंटी और उससे ज्यादा वाले हमारे पास केवल और केवल दो बच्चे हैं। ठीक है, तो मोर देन ट्वेंटी वाले कितने बचे हमारा, मोर देन ट्वेंटी वाले कितने बच्चे बचेंगे बताओ जरा। मोर देन ट्वेंटी वाले बच्चे हो गए अपने पास, मोर देन ट्वेंटी वाले कितने बचे, केवल हमारे ट्वेंटी, क्योंकि देखो टू बच्चे बचे, क्योंकि हमारा कितने एट से लेकर फिफ्टीन तक, सॉरी मतलब फिफ्टीन से लेकर ट्वेंटी तक तो हमारे कहां पर आ गए, सेकंड वाले कॉलम में आ गए इसमें, तो ट्वेंटी और उससे ज्यादा वाले कितने बच्चे बचे हमारे पास, केवल टू स्टूडेंट्स बचेंगे। और ये हो गई हमारी क्या बच्चों, इसकी ग्रुप्ड डाटा की फ्रीक्वेंसी। ठीक है, क्लियर हो गई बात। तो मोर देन वाले में आपको यही करना है, सिंपल सी चीज है, अगर आपको मोर देन वाली टेबल बनाने कर दे देता है वो, तो आपको यही करना है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी से फ्रीक्वेंसी निकालने के लिए पहले वाले कॉलम में से दूसरे वाले को सब्ट्रैक्ट करते चलो, छुट्टी, तुम्हारा ये बन जाएगा, तैयार हो जाएगा। ठीक है, और ध्यान रखना मोर देन और लेस देन वाले जो डेटा है उसमें तुम्हें कभी भी फ्रीक्वेंसी नहीं देगा, वो हमेशा तुम्हें क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी देगा, फ्रीक्वेंसी तुम्हें खुद निकालनी पड़ेगी। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है। कह रहा है in the following frequency distribution find the median class. तो मीडियन क्लास निकालने का तरीका समझाया था तुम्हें। सबसे पहले टेबल है तुम्हारे पास पूरी की पूरी, बना लो भाई, तैयार कर लो। तुम्हें क्या क्या चाहिए था बता दिया था मैंने पहले ही, क्या क्या चाहिए होता है भाई, ये लो। मीडियन क्लास निकालने के लिए हमें क्या क्या चाहिए होता है मैं तुम लोगों को पहले ही बता चुका हूं कि भैया मीडियन क्लास निकालने के लिए हमें क्या चाहिए होता है? मीडियन क्लास निकालने के लिए हमें क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी की जरूरत पड़ती ही पड़ती है, ठीक है। तो सबसे पहले तुम्हारा क्लास इंटरवल आ गया सी आई, उसके बाद तुम्हारी फ्रीक्वेंसी आ गई और यहां पर निकलेगी तुम्हारी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, ठीक है। अब पिछले क्वेश्चन में तुम्हें फ्रीक्वेंसी नहीं दी थी, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी दी थी, वहां से तुमने फ्रीक्वेंसी निकाली थी। यहां पर तुम्हें क्या निकालना पड़ेगा? मीडियन निकालने के लिए मीडियन के हर एक क्वेश्चन में तुम्हें पहले क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालनी पड़ेगी, ठीक है। तो सबसे पहले क्लास इंटरवल से शुरू करते हैं, 140 से 145, 145 से 150, 140 से 145, 145 से 150, 150 से 155, 155 से 160, ठीक है, और 160 से 165, 165 से 170, ठीक है, यही है। कितनी है फ्रीक्वेंसी? 5, 15, 25, 30, 5, 15, 25, 30 और 15, 10, 15, 10, ठीक है। इसका पूरा सम कर लो, इसका पूरा सम करेंगे तो कितना आ जाएगा? हम जब मीडियन निकाल रहे होते हैं बच्चों, जब हम मीडियन निकाल रहे होते हैं तो हम फ्रीक्वेंसी के सम को बोलते हैं एन। तो एन विल बी क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा हमारा 5, 5, 10, 15, 20 का 0, कैरी गया 2, 2 और 1 3, 2 5 और 3 8 और 2 10, तो ये आ गया हमारे पास 100। तो एन की वैल्यू आ गई 100। सीएफ अपने पास कैसे निकलेगा आप देखो, सीएफ निकालने का तरीका होता है फ्रीक्वेंसी की जो सबसे पहली टर्म है उसे एज इट इज रख दो 5, और उसके बाद बाकी की अगली टर्म निकालने के लिए क्या करोगे, अपना इस वाली फ्रीक्वेंसी को इसमें ऐड करो, तो ये हो जाएगा 5 प्लस 15 कितना हो गया, ये आ गया तुम्हारा 20। सेम अब इस वाली फ्रीक्वेंसी को इसमें ऐड करो तो कितना हो जाएगा, 20 प्लस 25 कितना हो गया, 45। सेम इसे इसमें ऐड करो तो कितना हो जाएगा, 45 प्लस 30 कितना हो गया बच्चों, ये ये हो गया 75। ठीक है, आपको मीडियन का कोई भी क्वेश्चन करना है उसे इसी तरीके से सॉल्व करना पड़ेगा, सेम इसी तरीके से। पहले फ्रीक्वेंसी से आप क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालोगे, ठीक। अब 15 प्लस 75 कितना हो गया? 15 प्लस सेवेंटी फाइव करेंगे तो ये हो जाएगा, एक सेकेंड, हमने थोड़ा ज्यादा ऊपर ऊपर लिख दिया, हमें सामने सामने लिखना है भाई, ये ऐसे थोड़ी चलेगा। देखो इसे इसमें ऐड करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, 15 plus five is equals to twenty. फिर इसे इसमें ऐड करते हैं तो ये हो जाएगा अपने पास 25 plus twenty is equals to forty five, है ना। फिर 30 को इसमें ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 30 plus forty five is equals to seventy five, ठीक है। फिर इसे इसमें ऐड करेंगे कितना हो जाएगा, 15 प्लस सेवेंटी फाइव यानी कि हमारा 90, और इसे इसमें ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, 90 plus ten is equals to hundred. हमेशा ध्यान रखना बच्चों, तुम्हारा जो फ्रीक्वेंसी का सम है, तुम्हारी जो फ्रीक्वेंसी का सम है वो और तुम्हारी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का जो लास्ट टर्म है वो हमेशा सेम आएगा। हमेशा ध्यान रखना, आपकी फ्रीक्वेंसी का जो सम है और क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का जो लास्ट टर्म होता है बच्चों वो हमेशा सेम आता है। अगर वो सेम नहीं आ रहा है तो इसका मतलब तुमने कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गड़बड़ करी है, सिंपल सी चीज है। तो भाई देखो अब अपने पास ये बन गया। अब यहां पर हम क्या करेंगे, अब सबसे पहले हम निकालेंगे बच्चों, देखो क्या मैंने तुम्हें बताया था तरीका क्या है, मीडियन क्लास निकालने के लिए सबसे पहले आपको निकालना पड़ता है एन बाय टू। एन की वैल्यू कितनी है, hundred by two, hundred by two करेंगे तो ये आ गया 50। अब जो भी वैल्यू एन बाय टू की आई है, जो भी वैल्यू एन बाय टू की आई है उसे तुम ढूंढोगे क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी में, तो वैल्यू आई है 50। तो अब आपको 50 ढूंढना है क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी में, तो क्या कहीं पर 50 है? तुम कहोगे सर पूरी की पूरी टेबल में कहीं पर भी 50 नहीं है, ठीक है। तो बेटा अगर 50 नहीं है तो आपको क्या करना है, 50 से बड़ी जो अगली टर्म होगी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी में, 50 से बड़ी जो अगली टर्म होगी वही तुम्हारा क्या हो जाएगा, वही तुम्हारी क्या हो जाएगी बच्चों, उसी टर्म को तुम्हें पकड़ के चलना है। तो देखो 50 से बड़ी अगली टर्म कौन सी है, 50 से बड़ी अगली टर्म है, देखो 45 तो 50 से छोटा हो गया, अगली टर्म जो है 50 से बड़ी वो है 75, ठीक है। और इसी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी के सामने वाला जो क्लास इंटरवल होगा वही तुम्हारा क्या हो जाएगा, वही तुम्हारा मीडियन क्लास हो जाएगा। तो बेटा मीडियन क्लास कितना आ गया, ये निकल कर आ गया 155 टू 160। मतलब कि तुम्हारे इस क्वेश्चन की जो मीडियन है वो इसके बीच में से कहीं निकल कर आएगी, और ये हमारे क्वेश्चन का आंसर हो गया। 1 मार्क में पूछा गया क्वेश्चन है 2015 के पेपर में, किसी को कोई दिक्कत है तो बताओ। देख लो भाई, क्लियर है सबको, ये आ गया समझ में?
क्लियर है भाई, समझ गए सब? चलो तो अब आ जाते हैं कहां पर बच्चों, अब आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपना क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन अपना कह रहा है find the mode of the following data. मतलब आपको क्या करना है, इस क्वेश्चन का मोड निकालना है। मोड के जो क्वेश्चन है बच्चों वो हमेशा दो नंबर में आएंगे, दो या तीन नंबर में, ज्यादा इससे ज्यादा बड़े क्वेश्चन नहीं आते, क्योंकि मोड निकालना सबसे आसान चीज है। ठीक है, मोड निकालने के लिए तुम्हें टेबल बनाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, मोड निकालने के लिए तुम्हें टेबल बनाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। तुम्हारी सबसे पहला काम क्या है मोड निकालने के लिए, क्या बोला था तुम्हें चाहिए क्या बच्चों, मॉडल क्लास। तो तुम्हें क्या ढूंढना है, मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी ढूंढो। मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी कितनी है, देखो मेरे लाल, मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी कितनी है यहां पर, यहां पर मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी है ट्वेल्व। ठीक है, तुम देख सकते हो फ्रीक्वेंसी ये दे रखी है, इसमें मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी कितनी है, मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी है ट्वेल्व। तो तुम्हारा जो मॉडल क्लास हो जाएगा, जिस क्लास इंटरवल की फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा है वही तुम्हारा मॉडल क्लास हो जाएगा। तो ये रहा, तो ये हो गया तुम्हारा modal class will be, modal class will be sixty to eighty. अब मॉडल क्लास मिल गया बच्चों, मॉडल क्लास मिल गया तो तुम पूरा का पूरा फॉर्मूला जानते हो। फॉर्मूला क्या है, मोड इज इक्वल्स टू होता है हमारा, मैं फॉर्मूला दोबारा लिख रहा हूं, मोड इज इक्वल्स टू होता है एल प्लस ब्रैकेट के अंदर कितना आपका F one minus F zero upon two into F one minus F zero minus F two upon में into H, sorry into H. तो यहां पर सारी वैल्यू लिख लेते हैं। एल क्या था बच्चों, देखो मैंने तुम्हें बताया था एल क्या है, lower limit of median class. तो मीडियन क्लास की लोअर लिमिट कितनी है, मीडियन क्लास की लोअर लिमिट है सिक्सटी। ठीक है, एफ वन क्या था बच्चों, एफ वन था तुम्हारा class sorry frequency of modal class, तो ये हो गया F one, frequency of modal class is twelve. अब आ जाता है एफ जीरो। एफ जीरो क्या था बच्चों, frequency of modal class preceding, sorry frequency of class interval preceding the modal class, मतलब कि आपका मॉडल क्लास से पहले वाले क्लास इंटरवल की जो फ्रीक्वेंसी है वो तुम्हारी एफ जीरो हो गई। तो मॉडल क्लास ये रहा, इससे पहले वाला क्लास इंटरवल ये है, इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी है टेन, तो ये हो गई एफ जीरो। तो F zero is equal to हो गई टेन, और एफ टू क्या हो जाएगी बच्चों, आपका मॉडल क्लास के बाद वाले क्लास इंटरवल की जो फ्रीक्वेंसी है, तो ये है हमारी सिक्स, तो एफ टू हो गई सिक्स। ठीक है, अब आप क्या करोगे, आपको चाहिए एच, तो एच की वैल्यू क्या होती है, एच की वैल्यू मैंने तुम्हें सिखाई थी, कोई भी क्लास इंटरवल उठा लो, ठीक है, कोई भी क्लास इंटरवल उठा लो, उसमें से क्या करो, upper limit minus lower limit कर दो। मैं यहां पर उठा लेता हूं, ठीक है, ट्वेंटी और फोर्टी, ठीक है, फोर्टी माइनस ट्वेंटी करेंगे आपकी वैल्यू आएगी ट्वेंटी, ठीक, तो ये हो गई वैल्यू एच की। तुम कोई भी क्लास इंटरवल उठा सकते हो, कोई भी क्लास इंटरवल उठा लो, वहां से एच की वैल्यू मिल जाएगी इसी तरीके से। ठीक है, अब क्या करो, सिंपल यहां पर वैल्यूज पुट करो हमारे फॉर्मूले में और वैल्यू निकाल लो किसकी, मोड की। तो मोड will be L, L की वैल्यू कितनी है सिक्सटी प्लस ब्रैकेट के अंदर F one minus F zero, F one की वैल्यू है ट्वेल्व माइनस एफ जीरो की वैल्यू है टेन अपॉन में टू इंटू एफ वन यानी कि दो गुणा two into twelve minus F zero की वैल्यू है टेन और एफ टू की वैल्यू है six, ten minus six into H, H की वैल्यू है ट्वेंटी। बस कुछ मत करो, अब सॉल्व कर दो। इसलिए दो मार्क्स का क्वेश्चन आता है। मोड निकालना सबसे ज्यादा आसान है, मोड निकालना सबसे ज्यादा आसान है, इसीलिए इसका जो क्वेश्चन आता है वो दो मार्क या तीन मार्क में आता है, इससे ज्यादा में नहीं आता। ठीक है, तो सिंपल है, आराम से निकल जाएगा, बस अब सॉल्व कर लो। तो mode will be sixty plus twelve minus ten हो गया कितना हमारा टू अपॉन ट्वेल्व टू जा twenty four minus ten minus six कितना हो जाएगा माइनस सिक्सटीन इंटू ट्वेंटी। तो अपने पास कितना आ गया सिक्सटी प्लस ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा फोर्टी टू इंटू ट्वेंटी हो गया फोर्टी अपॉन में कितना ये आ जाएगा कितना ट्वेंटी फोर माइनस सिक्सटीन, तो ये आ गया एट। ठीक है, तो अपने पास कितना आ जाएगा एट, एट वन जा एट, एट फाइव जा फोर्टी, तो अपने पास वैल्यू आ गई सिक्सटी प्लस फाइव, यानी कि मोड कितना निकल कर आ गया बच्चों, mode of this question will be sixty five. क्या किसी बच्चे को इसमें कोई दिक्कत है? मुझे बताओ बेटा, क्या किसी भी बच्चे को यहां पर कोई दिक्कत है? बहुत ही इजी क्वेश्चन था, आराम से हो गया पूरा का पूरा क्वेश्चन। बताओ बेटा, किसी को कोई दिक्कत? और एक चीज तुम्हें यहां पर नोटिस करके चलनी है, तुम्हें तुम्हारा आंसर पता चल जाएगा हमेशा कि तुम्हारा आंसर सही आया या नहीं। क्यों? क्योंकि जो भी तुम्हारा मोड या मीडियन की वैल्यू आएगी, जो भी तुम्हारे मोड या मीडियन की वैल्यू आएगी वो हमेशा तुम्हारे मॉडल क्लास और मीडियन क्लास के बीच में होगी। तुम देख सकते हो 65 जो है वो तुम्हारे मॉडल क्लास के बीच में ही आ रहा है, तुम्हारा 60 से 80 के बीच में ही आ रहा है, है ना? तो ये तुम्हारा आंसर जो है वो बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। तो ये हो गया बच्चों मोड निकालने का तरीका। अब एक दो क्वेश्चन और कर लेते हैं मोड निकालने के तरीके पे, ताकि तुम्हारी जो प्रैक्टिस है मोड की वो बिल्कुल परफेक्ट हो जाए। आ जाओ भाई, compute the mode of the following data distribution. तो सबसे पहले तुम्हें क्या चाहिए? मॉडल क्लास। मॉडल क्लास क्या हो जाएगा भाई? देखो मॉडल क्लास will be जो सबसे बड़ी फ्रीक्वेंसी है, सबसे बड़ी फ्रीक्वेंसी यहां पर क्या है? 12, ठीक है। तो मॉडल क्लास क्या हो गया? इसी फ्रीक्वेंसी का जो क्लास इंटरवल है, यानी कि 12 16, ठीक। तो अब यहां से सबसे पहले तुम्हें एल मिल गया, L lower limit of modal class यानी कि 12। उसके बाद F1, F1 क्या था हमारा? फ्रीक्वेंसी ऑफ मॉडल क्लास यानी कि 12। उसके बाद F0 आपका मॉडल क्लास से पहले वाले क्लास इंटरवल की फ्रीक्वेंसी, तो ये हो गई तुम्हारी कितनी? 10, ठीक है। उसके बाद है तुम्हारा F2 modal class के बाद वाले, मॉडल क्लास के बाद वाले तुम्हारे क्लास इंटरवल की फ्रीक्वेंसी, तो ये हो गई 6, ठीक। तो भाई देख सकते हो तुम सारे के सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं, कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो कि मैं नया करा रहा हूं, ये सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, तो बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान से देख लो, ठीक है। तो तुम्हारे पास सारी चीजें, एच की वैल्यू क्या आ जाएगी, कोई भी क्लास इंटरवल उठा लो, जैसे मैंने उठा लिया 8 और 4, तो upper limit minus lower limit, यानी कि 8 माइनस 4 करोगे तो कितना आ गया 4, तो ये हो गई एच की वैल्यू। तुम्हारे पास पूरा का पूरा फॉर्मूला पड़ा है, वैल्यू पुट कर दो बस। क्या है भाई formula? Mode is equals to कितना आपका एल प्लस ब्रैकेट के अंदर F1 one minus F zero upon में two into F one minus F zero minus F two into H. खत्म किस्सा। वैल्यू पुट करेंगे क्या हो जाएगा, ये हो गया हमारा एल, एल की वैल्यू है 12 प्लस ब्रैकेट के अंदर F1 माइनस F0, तो F1 की वैल्यू है 12 माइनस F0 की वैल्यू है 10 अपॉन में 2 इंटू ट्वेल्व कितना हो जाएगा, 2 इंटू एफ वन यानी कि 2 इंटू ट्वेल्व, तो ये हो गया 24 माइनस एफ जीरो की वैल्यू हो गई 10 और इसकी वैल्यू हो गई 6, ब्रैकेट एच की वैल्यू कितनी है 4। सॉल्व करेंगे कितना हो जाएगा बच्चों, ये हो जाएगा हमारा mode is equals to 12 plus 12 minus 10 कितना हो गया 2 upon 24, minus ten minus six कितना हो जाएगा, माइनस टेन माइनस सिक्स हो गया minus sixteen, twenty four minus sixteen कितना हो गया 8। कैलकुलेशन का बच्चों बहुत ज्यादा ध्यान रखना, ठीक है। तो अपने पास कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा अपना बहुत ही इजी हो गया तो। फोर वन जा वन, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, टू वन जा टू, टू वन जा टू। तो अपने पास कितना आ गया, मोड इज इक्वल्स टू आ गया अपने पास निकलकर ट्वेल्व प्लस वन, यानी कि मोड की वैल्यू आ गई कितनी, मोड इज इक्वल्स टू आ गया हमारा थर्टीन। और किसी को इस क्वेश्चन में दिक्कत है तो बताओ। अब नहीं लगता मुझे कि तुम लोगों को मोड निकालने में कोई भी प्रॉब्लम होनी चाहिए, ठीक है। अब नहीं लगता मुझे तुम लोगों को मोड निकालने में कोई प्रॉब्लम होनी चाहिए। आराम से मोड निकाला जा सकता है। अब सिंपल तरीका है, आपको बस फॉर्मूला याद होना चाहिए ये वाला। अगर तुम लोगों को ये फॉर्मूला याद है मोड का, ठीक है, और तुम्हें पता है कि कौन सी टर्म कौन सी टर्म है, ठीक है, मतलब कि F1 क्या है, F2 क्या है, F0 क्या है, H क्या है, L क्या है, तो तुम बड़े प्यार से क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो। किसी को कोई दिक्कत है? किसी भी बच्चे को कोई दिक्कत है? जल्दी से बताओ मुझे। क्लियर है भाई सबको ये? क्लियर है भाई? चलो अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, find the mode of the following distribution. तो तुम्हें ये काम करना है, फाइंड द मोड करना है, मोड निकालना है। तो अब ये क्वेश्चन तुम लोग खुद से होमवर्क में करोगे। ऑलरेडी दो क्वेश्चन मैं तुम लोगों को करा चुका हूं, ठीक है। यहां पर सबसे पहले तुम्हें क्या मिलेगी, मॉडल क्लास मिलेगी। मॉडल क्लास कैसे निकालोगे, तुम्हारा सबसे बड़ी फ्रीक्वेंसी कौन सी है, फिफ्टी, तो मॉडल क्लास हो गई थर्टी फाइव फोर्टी। एल की वैल्यू मिल जाएगी थर्टी फाइव, एफ वन की वैल्यू फिफ्टी, एफ जीरो की वैल्यू थर्टी फोर, एफ टू की वैल्यू फोर्टी टू, ठीक है। सारी वैल्यूज मिल गई। एच की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 45 माइनस फोर्टी कर लो, कितनी आ गई, फाइव। सारी वैल्यूज तुम्हारे पास है, वैल्यू पुट करो, आंसर निकाल लो, बस इससे ज्यादा और कुछ नहीं करना है, खत्म हो गया, ठीक है। ये क्वेश्चन तुम लोगों के लिए प्रैक्टिस क्वेश्चन है, ठीक। अब हम चलेंगे आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो हमसे क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे कहता है कि find the unknown values in the given table. तो भैया ये देखो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ठीक है। तुम्हें टेबल दे रखी है, तुम्हें क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी की टेबल दे रखी है, इसमें ज्यादा माथापच्ची नहीं करनी है। तुम्हें सिंपल पता है कि तुम क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कैसे निकालते हो। पहला वाला सेम एज इट इज रखते हो और फिर अगला डेटा निकालने के लिए क्या करते हो तुम, इस वाली फ्रीक्वेंसी को पहली वाली क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी में ऐड करते हो। तो यानी कि तब तुम्हारे पास आता है ये, तो तुम्हारा सेवन प्लस फाइव होगा किसके इक्वल, एक्स वन के equal. So X one will be seven plus five, ऐसे ही तो निकलती है क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, तो ये हो गया ट्वेल्व, तो एक्स वन की वैल्यू आ गई ट्वेल्व, ठीक है। अब X2 को जब तुम इसमें ऐड करोगे तब तुम्हारे पास क्या आएगा, ये आएगा, यानी कि अपने पास होगा x2 plus twelve is equals to eighteen के, ठीक है। तो 12 इधर जाएगा तो x2 की वैल्यू कितनी हो गई, 18 माइनस ट्वेल्व, तो ये हो गया हमारे पास कितना, x2 की वैल्यू आ गई 6, ठीक है। x1 की वैल्यू 12 है, x2 की वैल्यू है 6, ठीक। अब जब तुम 5 को 18 में ऐड करोगे तब तुम्हारे पास आएगा कितना, 5 को 18 में ऐड करेंगे तब हमारे पास आएगा x3। Simple है, ये क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का क्वेश्चन है और कुछ नहीं है इसमें। 5 को तुम 18 में ऐड करोगे तो आ जाएगा x3, तो x3 will be कितना, 5 प्लस 18 यानी कि हमारा 23, और इसकी वैल्यू आ गई 23। और जब तुम x4 को 23 में ऐड करोगे तो तुम्हारे पास 30 आ जाएगा, यानी कि x4 plus 23 will be 30, तो यानी कि x4 is equals to 30 minus 23 is equals to 7। So this is our answer. ये लो भाई, किसी को कोई दिक्कत हो तो बताओ। बच्चों वाला सवाल था ये तो, और ये सवाल तुम्हें 2 नंबर में मिलेगा। बच्चों वाला सवाल था और 2 नंबर में देंगे इस सवाल को, ठीक है। ये आ रही है 7। तुम्हें अगर चेक करना है तुम्हारा आंसर ठीक है या नहीं है, एक बार चेक कर लो। 5 और 7 कितना हो जाएगा, 12, 12 और 6 कितना हो गया, 18, 18 और 5 कितना हो जाएगा, 23, 23 और 7 कितना हो गया, 30। तुम देख सकते हो सम ऑफ फ्रीक्वेंसी और last term of cumulative frequency बिल्कुल सेम आ रहे हैं, तो यानी कि हमारा आंसर बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन था, बड़े आराम से हो गया। किसी को कोई दिक्कत है तो बताओ। क्लियर है भाई, सबको समझ में आ गया यहां पर ये भी? और तुम लोग सोच रहे होगे कि यहां पर क्या चल रहा है नीचे, तो नीचे कुछ नहीं चल रहा है, क्वेश्चन लगे हुए हैं, ठीक है। यही क्वेश्चन जो है वो सामने लगा रखे हैं मैंने, ठीक। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है। The mean of the following distribution is 53, find the missing frequency K। तो हमें क्या करना है बच्चों, यहां पर देखो हमें मीन दे रखा है और हमें के की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। ये बड़ा बढ़िया क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन तुम्हारा जनरली जो आता है वो बड़े ही क्वेश्चन में आएगा, ठीक है, छोटे क्वेश्चन में नहीं आएगा ये, ठीक है। जनरली 3 मार्क्स में ये क्वेश्चन आता है, ठीक, और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ध्यान से देखना बच्चों क्या आएगा। तुम्हें क्या कह रखा है, तुम्हें मीन दे रखा है। मीन का फॉर्मूला तुम जानते हो, X bar is equals to होता है तुम्हारा sigma F I X I upon sigma F I, है ना। इसी का यूज करेंगे भाई साहब, इसी का यूज करेंगे और कुछ नहीं करना। तो कैसे करेंगे वो देखते हैं जरा। देखो भाई कैसे होगा इसका यूज। इसका यूज करने का जुगाड़ है अपने पास सिंपल, कि पहले टेबल तैयार करनी पड़ेगी, इसके लिए पहले टेबल तैयार करनी पड़ेगी। तो तुम्हारा सबसे पहले क्लास इंटरवल की टेबल, उसके बाद सबसे पहले क्लास इंटरवल की टेबल, उसके बाद फ्रीक्वेंसी की टेबल, उसके बाद तुम्हारी ये किसकी टेबल आ जाएगी, ये क्लास इंटरवल हो गया, ये फ्रीक्वेंसी हो गया, ये हमारा क्लास मार्क यानी कि एक्स आई की वैल्यू, ठीक है, और लास्ट में हमारा एफ आई एक्स आई की वैल्यू, एफ आई एक्स आई की वैल्यू। तो ये बन गई बच्चों अपनी पूरी की पूरी टेबल, ठीक है, ये बन गई अपनी पूरी की पूरी टेबल, ठीक। तो सबसे पहले आ गया हमारे पास क्लास इंटरवल, ठीक है, इसके बाद फ्रीक्वेंसी, इसके बाद हमारे पास आ जाएगा क्या, हमारा क्लास मार्क्स यानी कि एक्स आई, और इसके बाद आ जाएगा हमारे पास F I into X I, F I into X I. तो देखो भाई सबसे पहले हमारी क्लास इंटरवल दे रखा है कितना, 0 20 20 40 40 60 60 80 और 80 100। तो 0 20 से शुरू करते हैं, 20 40 40 60 60 80 और 80 100, ठीक है। इनकी फ्रीक्वेंसीज क्या क्या गिवन है, 12, 15, 32, के और 13। तो देखो भाई 12, 15, 32, 12, 15, 32, के और 13। तो बेटा देखो हमें यहां पर वैल्यू की जरूरत पड़ेगी किसकी, हमें यहां पर एक वैल्यू की जरूरत और पड़ेगी और वो है हमारी सिग्मा एफ आई। तुम जानते हो फॉर्मूले में हमें सिग्मा एफ आई की जरूरत पड़ेगी। फॉर्मूले में आपको पता है कि सिग्मा एफ आई की जरूरत पड़ेगी। X bar will be equals to sigma F I X I upon sigma F I. Sigma का मतलब क्या होता है बेटा, सिग्मा का मतलब होता है, अगर यहां पर सिग्मा एफ आई लिखा है तो सिग्मा एफ आई का मतलब है पूरे एफ आई का, यानी कि जो फ्रीक्वेंसी वाली टेबल है पूरी की पूरी उसका सम। तो ये कितना हो जाएगा भाई, देखो ऐड कर लो तो ये हो जाएगा 12 और देखो 5 और 2 7 और 2 9, 9 और 3 कितना हो गया, 9 और 3 हो गया हमारा कितना, 9 और 3 हो गया 12 का 2, कैरी गया 1, 1 और 1 2, 3 3 3 और 3 6 और एक 7, तो 72 प्लस के, ये आ गया बच्चों कितना हमारा 72 प्लस के। अब इसके बाद एक्स आई कैसे निकलता है, एक्स आई का तुम्हें तरीका बताया था, class mark is equals to क्या होता है, class mark is equals to होता है upper limit plus lower limit by 2। तो इस क्लास इंटरवल का क्लास मार्क निकालना है, अपर लिमिट है 20, लोअर लिमिट है 0 बाय 2, कितना हो गया 20 बाय 2, यानी कि क्लास मार्क आ गया 10।
ठीक है, इसका निकालो कैसे आएगा भाई, सेम वही तरीका, अपर लिमिट यानी कि 40 प्लस लोअर लिमिट यानी कि 20 अपॉन 2, कितना हो गया 40 और 20 हो गया 60 अपॉन 2 करेंगे तो ये आ गया हमारा 30। ठीक है, अब सेम तरीके से निकालते हुए चलो, देखो 60 और 100, 60 और 40, 60 प्लस 40 अपॉन 2 यानी कि अपना 100 बाय 2 यानी कि 50 आ गया। अब देखो यहां से तुम्हें क्लास मार्क एक बार अगर तुमने देख लिया ना तो तुम चेक कर सकते हो इनके बीच में गैप कितना है। 10 से 30 यानी कि 20 का गैप है, 30 से 50 यानी कि 20 का गैप है, तो बस 20 20 के गैप पर बन जाएंगे। चाहे तो तुम इन्हें ऐड करके लिख लो, नहीं तो डायरेक्ट लिख सकते हो। 50 में 20 का गैप लेंगे 70 और 70 में 20 का गैप लेंगे तो 90, ये बन गया। चाहे तो तुम इन्हें ऐसे निकाल लो, वरना तो फिर तुम्हारा तरीका तो ये है ही। ठीक है, तो xi की वैल्यू आ गई। अब हमें क्या चाहिए, fi into X I. तो fi की मल्टीप्लाई xi में करो तो 120 इंटू टेन कितना हो गया, सॉरी 12 इंटू टेन कितना हो गया 120। ठीक, 15 इंटू थर्टी तो ये कितना हो जाएगा, 15 थ्री जा 45 यानी कि 450। ठीक है, 32 की मल्टीप्लाई कर लेते हैं 50 में तो ये हो जाएगा कितना, 0, 5 टू जा 10 का 0, 0, 5 टू जा 10 का 0, कैरी गया 1, और 5 थ्री जा 15 और 1 हो गया 16। तो ये आ गया अपने पास 1600। ठीक है, ये कितना आ गया, ये आ गया अपने पास 1600। ठीक, अब आ जाओ किस पर, के की मल्टीप्लाई 70 से करेंगे तो ये आ गया 70 के, और इसकी मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो कितना आ जाएगा, इसकी मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 170। एक सेकेंड, ये आ जाएगा 1170, 1170। ठीक है, इस पूरे को ऐड कर लो, क्योंकि देखो फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला है हमारा sigma F I X I upon sigma F I. Sigma F I की वैल्यू तो है हमारे पास, sigma F I X I की वैल्यू निकाल लो। तो ये कितनी हो जाएगी भाई, ये हो जाएगी हमारी sigma F I X I will be equals to कितना हो जाएगा भाई, ऐड करो जरा इन्हें, तो हो जाएगा zero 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 zero, five और टू सेवन और जीरो जीरो और सेवन कितना हो जाएगा, five two seven zero seven और सेवन फोर्टीन का फोर, कैरी गया वन, वन और वन टू और फोर सिक्स और सिक्स ट्वेल्व, ट्वेल्व और वन थर्टीन का थ्री, कैरी गया वन, वन और वन कितना हो जाएगा टू और वन थ्री, तो three thousand three hundred and forty plus seventy के।
plus seventy K. तो बच्चों ये बन गया हमारे पास सिंपल कितना? हमारा एफ़ आई एक्स आई की वैल्यू। अब देखो तुम्हें एक्स बार की वैल्यू पहले से पता है, क्वेश्चन में गिवन है, तुम्हारे पास क्या आ गया? 53 is equals to sigma F I X I यानी कि तुम्हारा 3340 प्लस सेवेंटी के अपॉन कितना? हमारा सिग्मा एफ़ आई यानी कि 72 प्लस के 72 प्लस के। इसकी मल्टीप्लाई इधर कर देंगे तो अपने पास आ जाएगा कितना? 53 की मल्टीप्लाई कर लो किसमें? 53 की मल्टीप्लाई अगर हम करते हैं हमारा किसमें? 72 में तो कितना आएगा? साइड में कर देता हूं मैं मल्टीप्लाई, तो ये हो जाएगा थ्री टू जा सिक्स, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, फाइव टू जा टेन का जीरो, कैरी गया वन, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव और ये हो जाएगा वन थर्टी सिक्स, तो सिक्स वन एट थ्री, तो थ्री एट वन सिक्स आ गया अपने पास, थ्री एट वन सिक्स और फिफ्टी थ्री की मल्टीप्लाई के में करेंगे तो ये हो गया fifty three K is equals to हमारे पास कितना आ गया three three four zero plus seventy K. तो देखो थ्री थ्री फोर जीरो को उठाकर इधर ले आओ और फिफ्टी थ्री को उठाकर उधर ले जाओ, तो three eight one six minus three three four zero is equals to कितना, फिफ्टी थ्री के इधर जाकर सब्ट्रैक्ट हो जाएगा तो सेवेंटी के माइनस फिफ्टी थ्री के। बस अब इसे सॉल्व करके यहां से के की वैल्यू निकाल लो, तुम्हारी के की वैल्यू ऑलमोस्ट ट्वेंटी एट आएगी। देखो क्या आ जाएगा, मैं बता देता हूं, ये हो जाएगा सिक्स में से अपना 3816 में से 3314 को सब आ, क्या करेंगे सब्ट्रैक्ट, तो सिक्स में से जीरो गया, जीरो बचा, ठीक है। 11 माइनस फोर करेंगे तो सेवन, ठीक, सेवन माइनस थ्री करेंगे तो फोर और थ्री माइनस थ्री तो जीरो हो गया, ठीक है। इज इक्वल्स टू आ गया हमारा कितना, यहां से ले लो सेवनटीन के आ जाएगा, सेवेंटी के माइनस सेवेंटी माइनस फिफ्टी थ्री करेंगे तो सेवनटीन, तो ये आ गया सेवनटीन के। यहां से अपने पास के की वैल्यू कितनी निकल कर आ गई बच्चों, हमारे पास के की वैल्यू निकल कर आ गई सिंपल कितनी, के इज इक्वल्स टू हो गया four seventy six, four seventy six upon seventeen, ठीक है। कितना आएगा निकल के बताओ, कितना आएगा भाई निकल के, ये हो जाएगा हमारा कितना, अगर डिवाइड करते हैं तो ये हो जाएगा सेवनटीन वन जा सेवनटीन, सेवनटीन टू जा थर्टी फोर, ठीक है, और कितना बचा हमारे पास, ये बचा थर्टीन और सेवनटीन एट जा वन थर्टी सिक्स, तो के की वैल्यू आ गई ट्वेंटी एट। मैंने क्या बोला था, आंसर भी याद हो चुके हैं मुझे तो, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी तुम देख सकते हो थ्री मार्क्स में 2019 के पेपर में आया हुआ है, ये क्वेश्चन भी थ्री मार्क्स में 2019 के पेपर में आया हुआ है। किसी को यहां पर कोई दिक्कत है? चलो भाई अब आ जाओ, ये क्वेश्चन हमारा यहीं पर कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चले, अब देखें हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमसे।
चलो भाई, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या कह रहा है, ढंग से पढ़ो। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे कहता है a class teacher has the following absentees record for 40 students of a class for the whole term, find the mean number of the days student was absent. तो यहां पर हमें मीन निकालना है। मैं इसी सिंगल क्वेश्चन में तीनों मेथड समझाने वाला हूं मीन के। तुम्हारा कौन कौन से, तुम्हारा direct method, step deviation method और तुम्हारा कौन सा बाय एज्यूमिंग मीन मेथड। ठीक है, तीनों मेथड समझेंगे। तीनों मेथड में डिफरेंस क्या है मैं बता देता हूं। तीनों मेथड में डिफरेंस ये है कि डायरेक्ट मेथड में कैलकुलेशन थोड़ी टफ होती है, एज्यूम मीन मेथड में कैलकुलेशन डायरेक्ट मेथड से इजी हो जाती है, और स्टेप डेविएशन मेथड में तुम्हारी जो कैलकुलेशन होती है वो सबसे इजी हो जाती है। ठीक है, तुम्हारा एज्यूम मीन मेथड से भी और तुम्हारे डायरेक्ट मेथड से भी काफी इजी कैलकुलेशन हो जाती है। ठीक है, चलो भाई सीधा आ जाते हैं क्वेश्चन पे। तो क्वेश्चन के लिए देखो भैया, सबसे पहले हमें तैयार करनी पड़ेगी टेबल। ठीक है, तो अपने पास टेबल रखनी पड़ेगी हमें। ठीक, तो टेबल रेडी कर लेते हैं। तुम्हारे पास सबसे पहली टेबल आ जाएगी क्लास इंटरवल की। ठीक है, सबसे पहली टेबल हो गई क्लास इंटरवल। उसके बाद पहली टेबल क्लास इंटरवल की आ गई। यार ये टेढ़ी क्यों बननी है लाइन, रुक जाओ, बहुत सही। पहली टेबल क्लास इंटरवल की आ गई, दूसरी बन जाएगी तुम्हारी फ्रीक्वेंसी की। ठीक है, तीसरी हो गई तुम्हारी किसकी, क्लास मार्क की, क्योंकि चाहिए वो भी। और चौथी हो गई तुम्हारी किसकी भाई, तुम्हारा किसकी, एफ आई एक्स आई की। ठीक है, डायरेक्ट मेथड से सबसे पहले क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं और डायरेक्ट मेथड से सॉल्व करने के लिए इन सारी चीजों की जरूरत हमें पड़ेगी पड़ेगी। ठीक है, पहला मेथड हम लगाने वाले हैं हमारा कौन सा, डायरेक्ट मेथड। डायरेक्ट मेथड। ठीक है, तो भैया डायरेक्ट मेथड में अपना सबसे पहले देखो तुम्हें तरीका पता ही है डायरेक्ट मेथड लगाने के लिए क्या क्या चाहिए। डायरेक्ट मेथड लगाने के लिए हमें कुछ गिनी चुनी चीजें चाहिए। कौन कौन सी गिनी चुनी चीजें हैं भाई वो बताओ मुझे जरा, कौन कौन सी गिनी चुनी चीजें हैं वो।
ठीक है, डायरेक्ट मेथड लगाने के लिए कुछ गिनी चुनी चीजें चाहिए। सबसे पहले तुम्हारा क्लास इंटरवल, ठीक है, उसके बाद फ्रीक्वेंसी, उसके बाद तुम्हारा क्या क्लास मार्क यानी कि एक्सआई, और उसके बाद F I into X आई, है ना। तो डायरेक्ट मेथड में तो हमें बस यही चाहिए। तो क्लास इंटरवल देख लो कितना है, क्लास इंटरवल है zero to six, six to twelve, twelve to eighteen, कहां तक है फोर्टी टू तक। To zero to six, six to twelve, twelve to eighteen, eighteen to twenty four, twenty four to thirty, thirty to thirty six और थर्टी सिक्स टू फोर्टी टू, यहीं तक है बस, ठीक है। फ्रीक्वेंसी कितनी है इनकी, ten eleven seven four four three one, ten eleven seven four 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 three one, ठीक है। तो summation of frequency sigma F I कितना हो जाएगा, summation of frequency sigma F I हो जाएगा हमारे पास कितना, देखो ये हो जाएगा sigma F I is equals to कितना हो जाएगा बच्चों, देखो ये हो जाएगा हमारा टेन और इलेवन ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन और सेवन ट्वेंटी एट, ठीक है, ट्वेंटी एट और एट कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स और थ्री थर्टी नाइन और वन फोर्टी। तो सिग्मा एफ आई की वैल्यू आ गई फोर्टी। एक्स आई की वैल्यू क्या आ जाएगी बच्चों, एक्स आई की वैल्यू निकालने का वही सिंपल तरीका है अपना six plus zero by two, upper limit minus lower limit upon two, तो कितना हो जाएगा, ये हो गया सिक्स बाई टू यानी कि three. Same twelve plus six by two यानी कि ट्वेल्व प्लस सिक्स कितना हो गया, ट्वेल्व प्लस सिक्स हो गया हमारा एटीन, बाय टू करेंगे तो कितना आ गया नाइन, हमारा twelve plus six by two यानी कि ये हो गया हमारा नाइन, एटीन बाय टू यानी कि नाइन, ठीक है। एटीन प्लस ट्वेंटी कितना, एटीन प्लस ट्वेल्व हो गया थर्टी, थर्टी बाय टू करेंगे कितना आ गया, एटीन प्लस ट्वेल्व बाय टू, तो ये हो गया थर्टी बाई टू कितना हो गया, थर्टी बाई टू हो गया फिफ्टीन। अब तुम देख सकते हो थ्री और नाइन में कितना गैप है, सिक्स का, नाइन और फिफ्टीन में कितना गैप है, सिक्स का, तो इनके बीच में हमेशा सिक्स का ही गैप रहेगा। चाहे तो अब तुम आगे निकाल लो, इन्हें ऐड करके डिवाइड बाय टू कर लो, वरना डायरेक्ट लिख सकते हो सिक्स सिक्स के गैप पे, ठीक है। तो देखो थ्री और सिक्स नाइन, नाइन और सिक्स फिफ्टीन, फिफ्टीन और सिक्स कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा ट्वेंटी वन, ठीक है। और चाहे तो तुम इसे ऐड करके भी निकाल लो, यहां से निकालना चाहते हो तो कितना आएगा, ट्वेंटी फोर और एटीन करना जरा, ट्वेंटी फोर और एटीन करोगे तो फोर्टी टू होगा, फोर्टी टू डिवाइड बाई टू करोगे कितना आएगा, ट्वेंटी वन आएगा, ठीक। तो अब ट्वेंटी वन और सिक्स कितना हो गया, ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन और सिक्स हो गया थर्टी थ्री, और थर्टी थ्री और सिक्स कितना हो गया, थर्टी नाइन।
सिंपल है, चाहे तो लास्ट वाले को चेक कर लो, 42 और 36 कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 78 हो जाएगा। 78 डिवाइड बाय 2 करोगे कितना आएगा, 39 ही आएगा। तो हमें कोई दिक्कत नहीं, अपना बिल्कुल सही है। अब sigma F I X I कर लो, तो एफ आई की मल्टीप्लाई एक्स आई से करेंगे, 10 की मल्टीप्लाई 3 से करी तो 30, ठीक है, 11 की मल्टीप्लाई 9 से करी तो 99, ठीक है, 7 की मल्टीप्लाई 15 से करी तो कितना आ जाएगा, 105, ठीक है, 4 की मल्टीप्लाई 21 से करेंगे तो कितना आ जाएगा, 4 वन जा 4, 4 टू जा 8, 4 की मल्टीप्लाई 27 से करेंगे तो कितना आ जाएगा, 4 सेवन जा 28, कैरी गया 2, 4 टू जा 8 और 2 कितना हो गया हमारा 10, ठीक है। अब 3 की मल्टीप्लाई 33 से कर लो तो कितना आ जाएगा, 3 3 जा 9, 3 3 जा 9 और लास्ट में 1 की मल्टीप्लाई 39 से करेंगे तो ये आ गया 39। तो भैया ये बन गया एफ आई एक्स आई की टेबल, एफ आई एक्स आई की टेबल बन गई। क्या करो, sigma F I X I निकाल लो, sigma F I X I निकालेंगे कितना आ जाएगा, sigma F I X I, sum कर लो भाई सब सबका करो सम कितना आएगा, तो 0 प्लस 9 9, 9 प्लस 5 हो गया कितना 14, 14 और 4 हो गया 18, 18 और 8 हो गया 26, 26 और 9 कितना हो जाएगा हमारा 35, 35 और 9 हो गया 44 का 4, कैरी गया 4, 4 और 3 7, 7 और 9 16, 16 और 0 16, 16 और 8 कितना हो गया 24 और 0 24, 24 और 9 कितना हो गया भाई, ये हो गया तुम्हारा 33 और 33 और 3 कितना हो गया 36 का 6, कैरी गया 3, ठीक है, 3 4 5, तो 564 आ गया। कितना आ गया बच्चों, 564 निकल कर आ गया। यहां पर किसी को कोई दिक्कत, यहां पर किसी को कोई दिक्कत जल्दी से बताओ, ठीक है। तो अब इतना आ गया, अब निकाल लो वैल्यू, तो तुम्हारा एक्स बार विल बी हो जाएगा किसके, तुम्हारा डायरेक्ट मेथड से। डायरेक्ट मेथड यहां से तुम्हारे एक्स बार की वैल्यू आ जाएगी कितनी, sigma F I X I upon sigma F I. तो sigma F I X I की वैल्यू कितनी है भाई, ये है हमारी 564 अपॉन इसकी वैल्यू है 40, ठीक है। 4 से डिवाइड कर लेते हैं डायरेक्ट, 4 वन जा 4 यानी कि 10 आ गया, ठीक है, और ये हो जाएगा कितना, 4 वन जा 4, 1 बचा, फोर फोर जा सिक्सटीन और फोर वन जा फोर, तो 141 डिवाइड बाय 10 करेंगे तो ये आ गया अपना कितना, 14.1। तो 14.1 क्या हो जाएगा, हमारा मीन हो जाएगा इस गिवन डाटा का। क्या हो जाएगा बच्चों, 14.1 डेज हमारा मीन हो जाएगा क्या, इस गिवन डाटा का। ठीक है, तो ये था डायरेक्ट मेथड, जहां पर हम क्या करते हैं, डायरेक्ट मेथड में हम पहले सिग्मा, देखो सारी चीजें हमारे पास होती है, क्लास इंटरवल और फ्रीक्वेंसी हमें ऑलरेडी गिवन होती है, हम निकाल लेते हैं क्या, क्लास मार्क यानी कि एक्सआई। कैसे, upper limit plus lower limit by 2 करके, फिर एफ आई एक्स आई निकालकर उन्हें ऐड कर दो और सिग्मा एफ आई से डिवाइड कर दो, खत्म बात। तो ये हो गया डायरेक्ट मेथड। अब डायरेक्ट मेथड के बाद जो दूसरा मेथड आता है वो आता है assume mean method. Assume mean method. तो भाई साहब एज्यूम मीन मेथड में क्या करते हैं, हमें काम वही करना है जो हमने यहां पर किया था। तो आपको इतनी टेबल तो बनानी पड़ेगी बेटा, आपको इतनी टेबल तो बनानी पड़ेगी, टेंशन ना लो, नोट्स में तुम्हें टेबल मिल जाएगी, नोट्स में मैंने दो अलग-अलग टेबल बना रखी है। ठीक है, आपको इतनी टेबल तो बनानी पड़ेगी, लेकिन देखो आप मीन निकाल रहे हो, चाहे तो उसे एज्यूम मीन मेथड से निकालो, चाहे स्टेप डेविएशन से निकालो, चाहे तुम्हारा किससे निकालो, आपका डायरेक्ट मेथड से निकालो, आपको एक्स आई तक की टेबल बनानी ही बनानी पड़ेगी हर हालत में। आपको एक्स आई तक की टेबल बनानी ही बनानी पड़ेगी हर हालत में। ठीक है, तो अब मैं तुम्हें बताने वाला हूं किससे, ये वाला ही सेम क्वेश्चन तुम्हें मैं कराने वाला हूं किससे, सेम क्वेश्चन हम करेंगे हमारा एज्यूम मीन मेथड से। ठीक है, एज्यूम मीन मेथड से। और यहां पर आपको क्या करना है बच्चों, देखो एक्स आई तक की टेबल आप सबको बनानी आती है। एक्स आई के बाद आप क्या करोगे, एक्स आई में से एक मीन मानोगे अपने आप। ठीक है, मानने को तुम कुछ भी मान सकते हो, मानने को इस पूरी की पूरी टेबल में से कोई से भी नंबर को तुम मीन मान सकते हो, लेकिन हम ये मानकर चलते हैं कि हमारा बीच वाली टर्म को हम जनरली मीन मानते हैं। ठीक है, तो इसमें से बीच वाली टर्म कौन सी है, आप देख सकते हो बीच वाली टर्म है ये, तो हम इसे ही हमारा एज्यूम मीन ए मान लेते हैं। इसे ही हम क्या मानते हैं, अपना एज्यूम मीन ए मान लेते हैं। ठीक है, आपको करना पड़ेगा ये, यहां तक की टेबल बनाकर अगर आपको अब क्वेश्चन को करना है किससे, एज्यूम मीन मेथड से, तो सबसे पहले आप xi की वैल्यू निकालोगे और xi में से बीच वाले टर्म को एज्यूम मीन मान लोगे, यानी कि आपकी a की वैल्यू आपने कितनी ले ली, a की वैल्यू ले ली 21, ठीक है। अब a की वैल्यू के बाद आप निकालोगे क्या, di। di क्या होता है बच्चों, देखो di होता है आपका डेविएशन, ठीक है, जो कि कितना आएगा, ये आ जाएगा तुम्हारा xi माइनस ए, ठीक है, यानी कि xi में से a को सब्ट्रैक्ट करते हुए चलो तुम्हारा di आ जाएगा। तो सबसे पहले 3 में से 21 को सब्ट्रैक्ट करेंगे, xi माइनस ए, तो 3 माइनस ट्वेंटी वन होता कुछ नहीं है, बस कैलकुलेशन इजी हो जाती है। तो देखो 3 माइनस ट्वेंटी वन करेंगे कितना हो जाएगा, माइनस एटीन, ठीक है। उसके बाद सेम वही process, xi minus a, nine minus twenty one कितना हो जाएगा भाई, नाइन माइनस ट्वेंटी वन करेंगे तो ये आ गया 12, वो भी माइनस के, ठीक है। सेम 15 माइनस ट्वेंटी वन कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा हमारा माइनस सिक्स, ठीक है। ट्वेंटी वन माइनस ट्वेंटी वन तो ये हो गया हमारा जीरो, ठीक है। ट्वेंटी सेवन माइनस ट्वेंटी वन तो ये हो गया plus six. Thirty three, thirty three minus twenty one तो ये हो गया हमारा ट्वेल्व, और थर्टी नाइन माइनस ट्वेंटी वन तो ये हो गया हमारे पास कितना, हमारा एटीन। तो अब तुम्हारी जो डी आई की वैल्यू है वो तुम्हारे पास निकल कर आ गई है, डी आई की वैल्यू निकल कर आ गई। अब बच्चों क्या करो, अगर तुम्हारे पास तुम्हारी डी आई की वैल्यू निकल कर आ गई है तो तुम फॉर्मूला क्या था, फॉर्मूला याद करो, फॉर्मूला था तुम्हारा x bar is equals to A plus sigma F I into D I upon में सिग्मा एफ आई, ये था फॉर्मूला। ए की वैल्यू तुम्हें पता है, F I into D I निकाल लो। F I into D I कितना हो जाएगा, देखो भाई ये हो जाएगा हमारा सिंपल, एफ आई की मल्टीप्लाई डी आई में करो, ten into minus eighteen, F I into D I अपने पास कितना हो जाएगा, टेन इंटू माइनस एटीन तो माइनस के वन एट्टी, ठीक है। इलेवन इंटू माइनस ट्वेल्व तो ये कितना हो जाएगा, माइनस इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, कैरी गया टू, इलेवन वन जा इलेवन और टू थर्टीन, तो माइनस के वन थर्टी टू, ठीक है। सेवन सिक्स जा, वो भी माइनस के, माइनस सिक्स इंटू सेवन करेंगे कितना हो जाएगा, माइनस के फोर्टी टू, ठीक है। फोर इंटू जीरो करेंगे जीरो आ गया, फोर इंटू सिक्स करेंगे ट्वेंटी फोर आ गया, ठीक है। थ्री इंटू ट्वेल्व करेंगे कितना आ गया, थर्टी सिक्स आ गया, और एटीन इंटू वन करेंगे एटीन आ गया। Sigma F I into D I निकाल लो, ठीक है। ऐड करो कितना हो गया, ये हो जाएगा जीरो टू टू फोर, ठीक है, फोर एट और फोर ट्वेल्व और फाइव फिफ्टीन का फाइव कैरी गया वन, वन और वन टू और थ्री, तो अपने पास ये तो आ गया माइनस के कितना, माइनस के थ्री फिफ्टी फोर, और ये कितना हो जाएगा, इसे भी जरा ऐड कर लो तो ये हो जाएगा कितना, फोर और सिक्स टेन और एट, एटीन का एट कैरी गया वन, ठीक है, वन और टू थ्री और थ्री सिक्स और वन सेवन, तो ये आ गया प्लस सेवेंटी एट। ऐड करोगे दोनों को क्या आएगा, थ्री सेवेंटी फोर में से सेवेंटी एट को सब्ट्रैक्ट कर दो, माइनस की वैल्यू निकल कर आएगी कुछ ना कुछ, तो कितना आएगा भाई, देखो फोर्टीन माइनस एट करेंगे तो सिक्स हो गया, ठीक है, और फोर्टीन माइनस एट करा तो सिक्स हो गया, ठीक है, फोर्टीन माइनस सेवन करेंगे तो कितना हो गया, सेवन हो गया, और अपने पास बचा टू, ठीक है, अपने पास बचा टू, तो माइनस के टू सेवेंटी सिक्स आ गया, ठीक है, माइनस के टू सेवेंटी सिक्स आ गया। अब तुम्हारे पास सारी वैल्यूज है, यहां पर बस पुट कर दो, तो अपना आंसर कितना हो जाएगा, एक्स बार will be, ए की वैल्यू थी twenty one plus sigma F I D I की वैल्यू कितनी है हमारी, माइनस के टू सेवेंटी सिक्स अपॉन में कितना आ गया, ये आ गया हमारा फोर्टी, ठीक, तो ये हो जाएगा X bar is equals to twenty one plus minus minus का ही होगा, इसे डिवाइड कर लेते हैं तो कितना आएगा, फोर वन जा फोर, मतलब देखो फोर्टी को डिवाइड करेंगे तो अपने पास कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टेन, ऊपर आ जाएगा फोर सेवन जा, बल्कि नहीं फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर और फोर नाइन जा, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर और फोर नाइन जा, ठीक है, तो ये आ गया अपने पास कितना सिक्सटी नाइन, टेन से डिवाइड करेंगे तो ये हो गया सिक्स पॉइंट नाइन, तो हमारे पास आ गया twenty one point twenty one minus twenty one minus six point nine, ठीक है, इसे इसमें से सब्ट्रैक्ट कर लो तो कितना आएगा, ट्वेंटी वन माइनस पॉइंट नाइन करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा हमारा ट्वेंटी पॉइंट वन, ठीक है, और उसमें से सिक्स सब्ट्रैक्ट करेंगे तो एक्स बार की वैल्यू आ गई फोर्टीन पॉइंट वन। तुम देख सकते हो एक्स बार की वैल्यू तुम किसी भी तरीके से निकाल लो, आंसर जो है वो बिल्कुल सेम आ रहा है, ठीक है, आंसर जो है वो बिल्कुल सेम आ रहा है, आंसर नहीं बदलने वाला, चाहे तुम इसे स्टेप डेविएशन से निकाल लो, चाहे एज्यूम मीन से निकाल लो, चाहे डायरेक्ट मेथड से निकाल लो, ठीक है। चलो तो देखो यहां पर हमारा कौन सा मेथड हो गया, एज्यूम मीन मेथड भी हो गया। अब स्टेप डेविएशन मेथड, तो देखो जैसे कि तुम्हें मैंने पहले ही बोला था कि जब तुम एज्यूम मीन से क्वेश्चन करोगे तो तुम्हें एक्स बार तक की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। अगर तुम क्वेश्चन कर रहे हो स्टेप डेविएशन से तो तुम्हें डी आई तक की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, क्योंकि मैंने बताया था स्टेप डेविएशन का फॉर्मूला क्या होता है, हमारा स्टेप डेविएशन का फॉर्मूला बताओ जल्दी से। तो अब हमें क्वेश्चन करना है किससे, यही सेम क्वेश्चन हमें करना है हमारा स्टेप डेविएशन से, ठीक है। और स्टेप डेविएशन का फॉर्मूला था हमारा, क्या था भाई formula, X bar is equals to A plus sigma F I into U I upon sigma F I, ठीक है, इंटू में एच, ठीक है। जहां पर हमारा यू आई क्या था, यू आई था हमारा क्या, हमारा डी आई अपॉन एच, और एच क्या था बच्चों, एच था हमारा क्लास, क्या था, क्लास साइज, जो कि कैसे निकलता है हमारा, जो कि निकलता है हमारा बच्चों upper limit minus lower limit करके। तो 12 माइनस 6 करेंगे तो कितना हो जाएगा, 12 माइनस 6 कर दो, कोई भी एक क्लास इंटरवल उठाओ और उसमें से क्या करो, अपर लिमिट में से लोअर लिमिट को सब्ट्रैक्ट कर दो, आपको एच की वैल्यू मिल जाएगी। एच है हमारा 6, ठीक है। डी आई की वैल्यू आप ऑलरेडी निकाल चुके हो, मैं दोबारा दोबारा नहीं निकालूंगा, ठीक है। तो आपका यू आई क्या हो जाएगा, U I will be D I upon H. तो सबसे पहले होगा माइनस एटीन अपॉन में कितना हमारा, क्या वैल्यू आई है इसकी, इसकी वैल्यू आई है 6, तो माइनस एटीन अपॉन सिक्स कर लो, माइनस एटीन अपॉन सिक्स कितना हो गया, माइनस थ्री, ठीक है। फिर माइनस ट्वेल्व अपॉन सिक्स कितना हो गया, minus two, minus six upon six कितना हो गया, माइनस वन, ठीक है। और इसके बाद कितना आ जाएगा बच्चों, ये हो गया तुम्हारा जीरो अपॉन सिक्स, तो ये हो गया अपने पास zero, six upon six one, ठीक है, ट्वेल्व अपॉन सिक्स टू और एटीन अपॉन सिक्स यानी कि थ्री। तो ये आ गई तुम्हारी यूआई की वैल्यू। अब यूआई की वैल्यू आ गई तो क्या निकाल लो, जब भैया यूआई की वैल्यू निकाल आ गई तो अब यूआई के बाद एफआई इंटू यूआई निकाल लो, एफआई यूआई कितना हो जाएगा, एफआई यूआई देखो 10 की मल्टीप्लाई माइनस थ्री से करेंगे माइनस थर्टी, इलेवन की मल्टीप्लाई माइनस टू से करेंगे माइनस ट्वेंटी टू, सेवन की मल्टीप्लाई माइनस वन से करेंगे माइनस सेवन, फोर की मल्टीप्लाई जीरो से करेंगे जीरो, फोर की मल्टीप्लाई वन से करेंगे फोर, थ्री की मल्टीप्लाई टू से करेंगे सिक्स और वन की मल्टीप्लाई थ्री से करेंगे तो थ्री।
Sigma F I U I will be minus thirty minus twenty two minus fifty two minus fifty two और minus seven minus fifty nine, minus fifty nine और ये कितना हो जाएगा सिक्स फोर टेन और three thirteen, minus fifty nine plus thirteen कितना हो जाएगा, माइनस फिफ्टी नाइन प्लस थर्टीन हो जाएगा हमारा माइनस के forty six. Simple, minus forty six आ गया sigma F I U I की वैल्यू। बस तो फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर दो बस, X bar will be A यानी कि twenty one plus minus forty six upon minus forty into H की वैल्यू है सिक्स। ठीक है, क्लियर हो गई बात। चलो जी, इसे टू से डिवाइड कर लेते हैं, टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर यानी कि माइनस फोर्टी आ गया। सॉरी यहां पर ये माइनस फोर्टी नहीं है, प्लस फोर्टी है, ऊपर माइनस फोर्टी सिक्स है, नीचे प्लस फोर्टी है। ठीक, फिर इसे टू से डिवाइड कर लेंगे तो ये कितना हो जाएगा टेन, और ऊपर आ गया कितना ट्वेंटी थ्री, वो भी माइनस के, टेन से डिवाइड करेंगे तो ये हो गया माइनस के टू पॉइंट थ्री। तो अपने पास X bar is equals to आ गया twenty one plus minus two point three into three, multiply कर लो, X bar is equals to twenty one plus minus minus हो जाएगा, थ्री की मल्टीप्लाई करेंगे थ्री थ्री जा नाइन, थ्री टू जा सिक्स, तुम ऑलरेडी कर चुके हो। ट्वेंटी वन माइनस सिक्स पॉइंट नाइन, यहां पर भी तुम देख सकते हो एक्स बार की वैल्यू आ गई फोर्टीन पॉइंट वन। और तुम्हें यहां से क्या समझ में आ गया कि एक सिंगल क्वेश्चन को तुम तीनों में से किसी भी मेथड से सॉल्व करो, एक सिंगल क्वेश्चन को तुम तीनों में से किसी भी मेथड से सॉल्व करो, चाहे स्टेप डेविएशन से, चाहे तुम्हारा एज्यूम मीन से, और चाहे ही तुम्हारा कौन से वाले मेथड से, तुम्हारा डायरेक्ट मेथड से। आंसर तीनों से सेम ही आने वाला है, आंसर में कोई डिफरेंस नहीं होगा। क्लियर हो गया, समझ में आ गया, बढ़िया तरीके से तीनों कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए, स्टेप डेविएशन, डायरेक्ट और तुम्हारा एज्यूम मीन, तीनों के तीनों क्लियर हो गए। क्लियर है भाई? चलो बहुत बढ़िया, आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे, देखो क्या कह रहा है। Find the mode of the following distribution of marks obtained by the students. ठीक है, टेबल गिवन है, given the mean of the above distribution is 53, using empirical relationship, जो कि रिलेशनशिप मैंने तुम्हें स्टार्टिंग में बताया था, estimate the value of its median. तो देखो तुम्हें मोड निकालना है, तुम्हें मीन दिया हुआ है, तुम्हें क्या करना है, बाद में मीडियन निकालना है। तो देखो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ठीक, मीन निकालना ही नहीं है, मोड निकालना है। मोड निकालना कोई बड़ी बात नहीं है, सबसे पहले मॉडल क्लास निकालो। थोड़ा जल्दी करेंगे आप क्वेश्चन को। Modal class will be equals to कितना, सबसे बड़ी फ्रीक्वेंसी 29, मॉडल क्लास हो गया 60 80, ठीक है, एल की वैल्यू कितनी हो गई, L is equals to lower limit of modal class यानी कि 60। एक बार चेक कर लेते हैं, सबसे बड़ी फ्रीक्वेंसी 29, हाँ ठीक है बिल्कुल सही है। एल की value 60, F one frequency of modal class यानी कि 29, एफ जीरो मॉडल क्लास से पहले वाले क्लास इंटरवल की फ्रीक्वेंसी यानी कि 21, एफ टू मॉडल क्लास के बाद वाले क्लास इंटरवल की फ्रीक्वेंसी यानी कि 17, और एच कोई भी क्या उठा लो, क्लास इंटरवल उठाकर upper limit minus lower limit कर दो तो तुम्हें क्लास साइज मिल जाएगा 40 minus 20 will be equals to 20। सारी चीजें हैं, mode will be is equals to, direct फॉर्मूले में वैल्यू रखूंगा मैं, एल यानी कि 60 प्लस ब्रैकेट के अंदर F one minus F zero यानी कि 20 minus twenty one, sorry 29 minus 21 in up divide by 2 into F one यानी कि 2 इंटू 29 माइनस एफ जीरो यानी कि 21 माइनस एफ टू, ठीक है, इंटू एच यानी कि 20। पूरे क्वेश्चन को उठा के सॉल्व कर लो। Mode will be is equals to 60 plus 29 minus 21 कितना हो जाएगा, 29 माइनस 21 हो जाएगा हमारा 8 अपॉन 2 इंटू 29 कितना हो जाएगा हमारा 58 माइनस 21 और 27 माइनस 21 माइनस 27 कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 8 और 3 माइनस 38 इंटू 20। अरे ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन हो गया। Mode is equals to 60 plus 8 upon 58 minus 38 करेंगे तो कितना हो जाएगा, 58 माइनस 38 हो जाएगा हमारा 20, ठीक है, इंटू में 20, 20 से 20 कैंसिल आउट हो गया, मोड की वैल्यू आ गई कितनी, मोड इज इक्वल्स टू आ गया हमारा कितना, 60 प्लस 8 यानी कि 68। आप देख सकते हो आपके मोड की वैल्यू आपके मॉडल क्लास के बीच में आ रही होगी, 60 और 80 के बीच में आ रहा है 68, हमें कोई दिक्कत नहीं है। मीडियन हमें कितना, मीन दिया हुआ है हमें कितना, मीन इज इक्वल्स टू है 53। हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है बच्चों हमारा किसकी वैल्यू, मीडियन की वैल्यू, वो भी इंपेरिकल रिलेशनशिप की हेल्प से, ठीक है। तो क्या था भाई, 3 into median is equals to mode plus 2 into mean, ठीक है। क्या आ जाएगा भाई अपने पास, मीडियन की वैल्यू निकल कर आ गई कितना, मोड की वैल्यू कितनी है 68 plus 2 into mean, 53 into 2 करेंगे तो कितना आ गया 106 अपॉन 3। तो ये हो जाएगा अपने पास कितना, 166 और 8 कितना हो गया, 166 से और 8 हो गया 174 बाय 3। ठीक है भाई, 6 और 8 हो गया 14, 14 का 4 कैरी गया 1, 1 और 6 हो गया 7, ठीक है 174। ठीक है, 3 से डिवाइड कर लेते हैं, कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा कितना, 3 5 जा 15, 2 बचा तो ये हो गया अपने पास कितना, 3 8 जा 24। तो भैया अपना मीडियन जो निकल कर आ जाएगा वो 58 आ जाएगा। So this is the answer of our question. किसी को यहां पर कोई दिक्कत है तो मुझे बताओ। क्लियर हो गया, सबको समझ में आ गया बच्चों? देखो यार statistics वाला चैप्टर जो है वो थोड़ा लंबा जाता है, statistics वाला चैप्टर थोड़ा लंबा जाता है क्योंकि इसमें एक्स्ट्रा टाइम देना पड़ेगा तुम्हें क्वेश्चन को सॉल्व करने में, लेकिन मेथड इजी है। ठीक है, मेथड इजी है जिसकी वजह से क्वेश्चन में ऑलमोस्ट मुफ्त के नंबर मिलते हैं तुम्हें। तो ये जो क्वेश्चन हम कर रहे हैं ये सारे के सारे मुफ्त के नंबर देने वाले क्वेश्चन है। ठीक है, 4 नंबर 5 नंबर फ्री में देके जाते हैं क्वेश्चन। बताओ ये कौन सा हार्ड क्वेश्चन था? ठीक है, अब ये क्वेश्चन तुम्हारा 5 मार्क्स में आया हुआ क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन तुम्हारा 5 मार्क्स में आया हुआ क्वेश्चन है। क्यों? क्योंकि इसमें दोनों ही चीजें पूछी हैं, इसमें मीन भी निकालना है और इसमें मीडियन भी निकालना है। तो देखो मीन निकालने का काम तुम लोगों का, मीन तुम लोगों का होमवर्क है, मीन जो है वो तुम लोगों का होमवर्क है, क्योंकि मीन निकालने के तीनों मेथड मैं तुम लोगों को समझा चुका हूं। मैं तुम्हें कराऊंगा क्या, मीडियन। मीडियन कैसे निकलता है, देखो मीडियन का फॉर्मूला तुम जानते हो। मीडियन के लिए तुम्हें सबसे पहले निकालनी पड़ेगी मीडियन क्लास, और मीडियन क्लास से भी पहले तुम्हें क्या चाहिए होगा, तुम्हें चाहिए होगा एन बाई टू। सबसे पहले एन क्या है हमारा, फ्रीक्वेंसी का सम। ठीक है, उसके बाद एन बाई टू जो आएगा वहां से तुम देखोगे कि भैया तुम्हारा जो हिसाब किताब है वो क्या है, वो बन रहा है या नहीं बन रहा। बनाएंगे चलो हिसाब किताब, तो टेबल रेडी कर लेते हैं जरा। आ जाओ भाई टेबल महोदय प्रकट हो जाओ। ऐसे तो प्रकट होगी नहीं, हमें खुद को ही बनानी पड़ेगी भाई। टेबल बहुत तमीज से बनाना वहां पर भी। ठीक है, एक क्लास इंटरवल हो गया, ठीक, दूसरा फ्रीक्वेंसी हो गई, और तीसरी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी हो गई। ठीक है, तीनों चीजें अपने हाथ में है, जल्दी से बना दो भाई। मैं थोड़ा तेज बना रहा हूं तो आड़ी टेढ़ी लाइन से बन जाएंगी, तो टेंशन मत लेना। क्लास इंटरवल कितना है भाई, क्लास इंटरवल, क्लास इंटरवल है हमारा 5 7 7 9 9 11। ठीक है, Five seven seven nine nine eleven, ठीक है। आगे क्या है, eleven thirteen thirteen fifteen fifteen seventeen, eleven thirteen thirteen fifteen fifteen seventeen और सेवनटीन नाइनटीन, ठीक है। Seventy one twenty thirty two hundred forty five twenty eight और फाइव, ठीक है। सेवेंटी वन ट्वेंटी थर्टी टू, ये हो गई फ्रिक्वेंसी। सेवेंटी वन ट्वेंटी, ठीक है, thirty two hundred, thirty two hundred, forty five twenty eight और फाइव, फोर्टी फाइव ट्वेंटी एट और फाइव। तो यहां से हमें वैल्यू मिल जाएगी एन की, ठीक है। सबसे पहले हम निकाल लेते हैं इसकी क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी। तो सबसे पहली आ जाएगी सी एफ की वैल्यू हमारे पास कितनी, C F will be seventy, सबसे पहली टर्म तो सेम आती है, ठीक है। उसके बाद इस टर्म को ऐड करते हुए चलो, तो 120 प्लस 70 कितना हो जाएगा, 190। 190 प्लस 32 कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा अपना 222। 222 और 100 कितना हो जाएगा, 322, ठीक है। प्लस 45 कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा अपना 367। ऐड करेंगे तो 5 और 2 7, 4 और 2 6 और 3, ठीक है। 28 एंड 367 कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारे पास कितना, 8 और 7 15 का 5 कैरी गया 1, 8 और 9 3, ठीक है। 395, 395 और 5 कितना हो गया, 400, ठीक है। चेक करना है तुम्हारी ये जो पूरी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है सही है या नहीं, तो इन सबको ऐड कर लो। 0 2 5 0 2, देखो 2 और 8 हो गया कितना, 2 और 8 हो गया हमारा 10, 10 और 5 15 और 5 20 का 0 कैरी गया 2, 7 और 2 9 और 2 11, 11 और 3 14, 14 और 4, 14 और 4 हो गया हमारा कितना 18, 18 और 2 हो गया 20 का 0 कैरी गया 2, 1 2 और 2 4, तो 400। बिल्कुल सही है भाई, तुम देख सकते हो तुम्हारी जो n की वैल्यू है यानी कि सम ऑफ फ्रीक्वेंसी है और जो last term of cumulative frequency है वो बिल्कुल सेम आ रहा है। तो n की वैल्यू आ रही है हमारी कितनी, 400, तो n by two will be कितना हो जाएगा, 400 बाई 2, यानी कि आ गया हमारे पास 200। तो अब तुम्हें क्या करना है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी में ढूंढना है कि 400 200 कहां पर है। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी में ढूंढो 200 कहां पर है, तो कहीं भी नहीं है। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी में 200 कहीं भी नहीं है। तो जो 200 से अगली बड़ी टर्म है वो देखो कौन सी है, तो 200 से अगली बड़ी टर्म है ये, इसके सामने वाला जो हमारा क्लास इंटरवल होगा वही मीडियन क्लास हो जाएगा। तो मीडियन क्लास विल बी, ये मिल गया median class. Median class is equals to हो गया हमारा कितना, नाइन इलेवन, नाइन इलेवन। तो देखो भाई, अब मैं ये आगे वाले पेज पे कर लेता हूं ताकि यहां पर हम सारी चीजें लिख सकें और क्वेश्चन को एक ही जगह पर सॉल्व कर सकें। तो हमारा मीडियन क्लास है नाइन इलेवन, ठीक है। अपने पास एन बाई टू की वैल्यू है टू हंड्रेड, और बच्चों लास्ट में अगर हम देखें हमें और क्या क्या चाहिए, हमें चाहिए सी एफ। सी एफ क्या होता है बच्चों? सी एफ होता है हमारा जो मीडियन क्लास है उससे पहले वाले क्लास इंटरवल की क्या क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। तो ये हो गई वन नाइंटी। तो सी एफ इज, भाई साहब तुम्हें पहले ही पता चल गया कि क्लास खत्म होने वाली है। सी एफ इज वन नाइंटी, फ्रीक्वेंसी कितनी हो जाएगी? फ्रीक्वेंसी इज एफ, हमारी cumulative frequency, sorry frequency of the median class जो कि है थर्टी टू, ठीक है। और एच की वैल्यू कितनी हो जाएगी भाई? एच की वैल्यू हो गई हमारी कितनी, नाइन माइनस सेवन कर लो, कितना हो गया, नाइन माइनस सेवन करेंगे तो एच की वैल्यू आ गई टू। तो भाई सारे के सारे फॉर्मूलाज हमारे पास हैं, ठीक है। फॉर्मूला क्या था हमारा मीडियन का, स्टार्टिंग में ही बताया था तुम लोगों को, L plus N by two minus C F upon F into H. ये रहा, कहां गया भाई, कहां गया, ये रहा मीडियन। आप भैया सीधा सीधा बस कुछ मत करो, इसी में वैल्यू पुट कर दो। फॉर्मूला क्या है भाई? Formula is median is equals to L plus bracket के अंदर N by two minus C F upon F into H. सारी वैल्यूज है हमारे पास। एल की वैल्यू कितनी है भाई? एल की वैल्यू है हमारे पास कितनी, एल की वैल्यू भी यहां पर लिख देते हैं, lower limit of median class यानी कि nine plus N upon two, N upon two की वैल्यू है टू हंड्रेड माइनस सी एफ की वैल्यू है वन नाइनटी अपॉन एफ की वैल्यू है कितनी, थर्टी टू इंटू एच की वैल्यू है टू। सॉल्व करेंगे बच्चों कितना आ गया, nine plus two hundred minus nine one ninety हो गया टेन अपॉन थर्टी टू इंटू कितना टू, टू से डिवाइड कर लो तो ये कितना हो जाएगा, टू वन जा टू, सिक्सटीन आ गया, ठीक। तो अपने पास कितना आ जाएगा, सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन, तो देखो टेन तो डिवाइड होगा नहीं, तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट हंड्रेड हो गया, नाइन्टी सिक्स, ठीक है।
यह आ जाएगा फोर फोर्टी सिक्सटीन टू जा कितना हो जाएगा, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, एट और जीरो, ठीक है। तो भैया इसे इससे डिवाइड करेंगे तो हमारे पास कितना आ गया, सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन और टेन को सिक्सटीन से डिवाइड करेंगे तो zero point six two five आ गया, ठीक है। तो अपने पास कितना हो जाएगा, nine plus zero point six two five हो गया नाइन पॉइंट सिक्स टू फाइव, यानी कि ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा मीडियन हो गया बच्चों किसका, ये हमारा मीडियन हो गया किसका, हमारे इस गिवन डेटा का, ठीक है। अब मीन तुम लोगों को निकालना है। मैंने आज की क्लास में तुम्हें मोड, मीडियन और मीन निकालने के तरीका, निकालने का जो मेथड है वो अच्छे समझा दिया है। और बच्चों ये हमारा लास्ट सेशन था किसका, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज का। जिस बच्चे ने पहली बार देखी है ये सीरीज, जाकर तुम देखो, इससे पहले सारे चैप्टर्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डाल दिए गए हैं। कुछ स्टार्टिंग के चैप्टर्स जो हैं वो संयम सर ने कराए हैं, बाद के चैप्टर्स मैंने कराए हैं, तो जाओ जाकर देखो। तुमने अगर ये सीरीज ढंग से कर ली तो तुम्हारे ज्यादातर हर एक तरीके का क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। हर तरीके के क्वेश्चन तुम्हें कराए गए हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ज्यादातर मैंने उठाए हैं, जो कि जो भी सीरीज मैंने, जो भी सेशन मैंने लिए हैं, उनमें ज्यादातर सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के हैं, जैसे तुमने आज के सेशन में भी देखा होगा, ठीक है। तो भाई I hope तुम लोगों को मुझसे पढ़ने में मजा आया होगा। नाम है मेरा कमल कौशिक, काम है मेरा maths पढ़ाना। मिलता हूं तुमसे सीधा नेक्स्ट सेशन में, ठीक है। तब तक के लिए टेक केयर, टाटा और बाय बाय बच्चों।